बलु स्री कृष्ण कनहेय लाल की, स्वत्गुरु महराज की, स्री प्राणिनाथ्य प्यारे की, महरानी वाईजुराज की, महराज छत्र साल की, स्वामे स्री लाल दास्टी महराज की, तिनो पुरी धाम की, समस्त सुन्दर साथ की, प्रथम लागों दों चर्ण को, धनिये न छुड़ायो चिन लांक तले लालेडियां मेरे जीव के यही जीवन इन पाउं तले पड़ी रहूं धनी नजर खुलो वातुन पलन वालो निरखोने त्रे मेरे जीव के यही जीवन प्यारे मेरे प्राण के मोहे पल छोड़ो जिन मेरे जीव के यही जीवन मेरे जीव के यही जीवन वलुस्री प्राणिनाथ प्यारे के पहले अग्यारे बरस और उपर बाउन दिन काल माया ब्रह्मांड में खेले मिल निजजन ता पिछे आए रास में इंड जुग माया जागरत तहां बिरह बिलास दों देखके फिरे इत ता पिछे आए रास में उपस्तीत सद्धर्म प्राण धर्म शिरुमनी सद्जर्वीन सुन्दर साह जी बितक सर्शा प्रसंगमा आज हमी चत्तुर्थ दिवसको वैठाकमा उपस्तीत भैशे के कासों हीजो को प्रसंगमा हमी श्रवन गर देथियों अक्षिरातीत परव्रम्ह परमात्म स्रिराज्जी महराज ले आफनो दिव्यधाम को आत्म हर लाई अक्षिर ब्रम्ह द्वारा निर्मीत असद जड़ दुखमय संसार जगनाटक देखायर परम्धाम को श्रिराज्जी महराज को प्रेम्र रज्जी को पात्सायलाई समझाओनों को लागी जब अक्षिर ब्रम्ह रहा हमें आत्म हर को बीज मह देखा देखवायो उता आत्म हर प्रेम संबाद को साथ साथ मा खेल हिरने आउने पूर्ण तयारी चली रहे को थी यो एता अक्षिर ब्रम्ह को मा द्हंबाट कसरी संसार को रजनाव हयो स्रिष्टि को उत्पती स्रिष्टि को विस्तार अने स्रिष्टि उत्पती भायरा अईले समम मा कती समय बेती द्वायो ती समय का गणना हरू रतेश को साथ साथ मा विशेश करी 28 द्वापर को समय मा अक्सिरातित परव्रम्ह परमात्म स्रिदाजी महराज आफनो दिब्ब परम्हाम को आत्मा हरुलाई येस संसार मा ब्रजवंडल मा लीर कसरी आउन भयो तेश्म भिशेश गरी स्रिक्रिष्ण को त्रीधाली लाको प्रसंग जस्मा बैकुंट धाम बट स्रिक्रिष्ण को आउने कारन गौलोग धाम बट स्रिक्रिष्ण जी को आउने कारन अक्सिरातित परम धाम बट स्रिक्रिष्ण जी को आउने कारन तेश्को साथ साथ मा फिरी कसरी ती तिने सक्ती यहां धर्दिमा अवतरन हुदश नंद वाबा को घरमा पद्रावनी भाय को बालक दुई भुजा सरोप स्रिक्रिष्ण जी भीत्रा ती नहीं ओटा सकती विद्देमान्च पुनह भोली पल्ट विहाना नंद वाबा को घरमा श्रिक्रिष्ण जी को दर्शन गर नको लागी नन्द उत्सप मनावन को लागे आफनो आफनो घार वाट निकलिये का ती ब्रज बधू ब्रज का बुहारी ब्रज गोपिनी हरुवित्र परम्धाम का बारह हजार ब्रह्मा आत्मा हरुको शुर्ता प्रवेश भाय पची ती आत्मा हरुलाई ने सखी को रूप बाटा सखी को नाम बाटा चिनिंच अक्षिर धाम बाटा अक्षिर को 24,000 बृत्ती हरुपनी ब्रज मंदल मा कुमारी का सखी वित्रा आयर प्रवेश भायो प्रएशरी 11 वर्ष बाउन दीन सम्म ब्रज मंदल मा कस्ता कस्ता लिला हरुबाई अक्षिरातीत को प्रेम भरी लिला गऊलो के श्रे क्रिष्ण को ग्वाल वाल को सात्म भाय को लिला रब बैकुन्ठ को विश्ण सक्टिले राक्षे सर को दार गर को लिला को प्रसंग हरुमाती हमी चर्जा गर दे थियों पर तेही प्रसंग मा ब्रज्यमंडल मा जुन एगहार वर्स बाउन दीन सम्म लिला भयो जस्मा एगहार वर्स सम्म को सम्योग लिला हो वने बाउन दीन को बियोग लिला हो अनि वित्तक को प्रसंग में हमिले जुन 14 सुत्र का कुरा गरे का थियों तेसमा महाकारण सुत्र को विशे में हमिले खुलासा गरे हो जो परमधाम को बर्नन परमधाम को लिला को बर्नन फेर इक कारण सुत्र में अथि परनी हमिले चर्जा गरी सके का सो यो स्रिष्टि को उत्वति को कारण के हो अक्षेर ब्रह्मा लाई परम्धाम को लिला को दर्संगरने इच्छा भयो परम्धाम का सक्की हर लाई अक्षेर ब्रह्मा को खेल हिरने इच्छा भयो जुन कारण ले स्रिष्टि को रचना भयो जुन कारण सुत्र अंतरगत चर्चा भयो तेशबची तेश्रो जुन मोहजल सुत्र अक्षेर ब्रह्मद्वार अच्छार ब्रह्मान्द को रचना का सरी भयो सुरिष्टी को विस्तार का सरी भयो मोहजल सुत्रा अंतरगत को प्रसंग बनी हमिले चर्चा गरीशक के काशों रतेश पची फेरी जुन ब्रजमंडल सुत्रा ब्रजमंडल मास्तर कृष्ण जी को आगमन ब्रह्मात महर को आगमन कुमारी का सखी को आगमन एगहार वर्ष को सम्योग लिला बाउंड दिन को ब्योक लिला को माध्यम बाट हमिले ब्रजलिला सुत्र को प्रसंग माथी पनी चर्चा गरीशक के काशों ता आज को हमरो प्रसंग ब्रजलिला सुत्र पची राशलिला सुत्र अथवा एगहार वर्ष बाउन दीन को लिला पुरा भई सके पची अव रसराश लिला को प्रसंग देकी हुदई अगाडी बढायर निजानन्द चार्य सतगुरुस्ति देव चंद्रजी महराज को प्रकट कसरी हुदच यो विशय माती आज हमें खुलासा गरने छो एगहार वर्ष को समयोग लिला पसी बाउन दीन ब्योग लिला भईो बाउन दीन संग को वियोग लिला मा आत्मा हरु को स्तित्य इस्तो भईो जो एक कई छीण पनी स्रिक्रिष्न बाट अलक हुदा खेरी विरह सहन गरन न असकने युगों यूग बेदीदभाय को जस्तो महोसूस हुने इात्माहरु लाई स्रीक्रेश्ण को साथ्मा Bound दीन सम्माजव बियोग सहनगरणों परयो आव आत्माहरली विरह लाई सहनगरण सकने कुने कुने ताकत इात्माहरु मा रहे न स्वात शिय शकिहरू उनी हरलित पूर्ण रूप मा बिरह को अनुभाव गरें बाउन दीन सम्म को यो वियोग लिला भाई सके पचे अवा बाउन दीन जब बेतीद भायो समय आयो सरद कुणम को दीन अवा यही दिनने संध्या को समय मा स्त्र कृष्ण जिले बंशी नाद गर्नुँँचा अनि तेश्पची आत्मा हरुला योग माया को ब्रह्मांडम एकत्त्रीत गरेरा रास लिला को अनंद प्रदान गर्नुँचा ब्रज लिला पशी रास लिला को वर्रन को संधर्बम स्वामी श्री लाल्ला श्री महराच अब यहां भन्णुचा ता पिछे आये रास में इंड जोग माया जागरत तहां बिरह बिलास दों देखके फीरे इत्त ता पिछे यहने की ब्रज मंडल को एगहार वर्स बाउन दीन को लिला पशी आत्महर लाई रास मंडल मा एकत्रीद गराऊन भायो तो अवस्त रिक्रिष्ण जीले कसरी बंची बजाऊन भायो हमी आत्महरू रास मंडल मा कसरी पुग्यों येस विशे तर फाहमी खुलाशा गरनेशों चर्चा गरनेशों तो जब एगहार वर्स बाउन दीन को ब्रजे लिला पुरावायो बाउन दीन देखी सखी हरू तड़्पिदे गरदा खेरी स्रिक्रिष्ण संग भेटन न पाऊँदा स्रिक्रिष्ण को आवाज सुनन न पाऊँदा कताई बाटको ने आवाज आऊँदा खेरी पनी शखी हर लाई इस तो महसूस हंथियो की हामी लाई स्रिक्रिष्ण जी ले बुलाई रहलो भाय कोच इस तो खाल को इस्तितिमा आत्ना हरु पुगी सखे काशन जब बाउन दीन को बियोग लिलाच पुराभयो स्रदे जस्ते बाउन दीन सरद पुणम को दीन पनी स्रिक्रिष्ण जी प्रात्त कालीन समय माने गाउ बचेडा हरु लियरा ग्वालवाल को साथमा ब्रिंदावन तरफ प्रस्तान गर्न हदच देन भरी गव बचेडाचर्ने गवालवाल हरु को साथमा ब्रिंदावन न विविण प्रकार का खेल तमाशहरू लिलाहरू हुने यो प्रसंग चलिने रहो जब संध्या को समय भयो सवे ग्वालवाल हरू अने स्वयम स्रिक्रिष्ण जी पनी स्रिक्रिष्ण जी को साथ मा विशेश रुपमा कल्यान जी बलराम जी पनी उपस्तीत हुनुंच सवे अवा संध्या को समय मा ब्रिंदावन वाट गोकुल तर्फ फर्की ने तैयारी चली रहे को थियो सवे जना ग्वालवाल हरू गवचेडा हरू लिये रहा कल्यान वलराम पनी साथ मा अवा गोकुल ती रह फर्की ने हुनंत्यों स्रिक्रिष्ण जी पनी ब्रिंदावन पाट अलीकती बाटोत लागनु भायो तरह अब स्रिक्रिष्ण जीले के गर्न भायत वन्दा त्याहाँ वट फेरी ब्रिंदावन भित्र प्रवेश गर्न भायरा सरद पुणम को संध्या को समयमा स्रिक्रिष्ण जीले प्रेम रुपी बंसरी नाद गर्नु हंचा बलो स्रिक्रिष्ण का नहीं अलाल के महमती प्रणिनाह जी महराज वन्नुंच सरद निशारे पुणमतनी आभ्याते आसोरे मास सकल कलानो चंद्रमा एणी रजनी की धोरे रास सरद निशारे पुणमतनी शरद को महिना अनि यो संध्या को समया रात्रि को समया पूर्णिमा को रात्रिमा जो संपूर्ण कलाले युक्त चंद्रमा उदय भैशा के कुछा त्योर समय मा स्रकृष्न छिले रास रमन करन भैशो ता रास रमन को लागी सर्व प्रतम स्रकृष्न छिले संध्या को समय मा बंसी भजावन भैशो जब स्रिक्रेश्ण जी को बन्षी को नाद ब्रिंदावन बाट हुदैं हुदैं गोकुल गाउं मा पुगयो जब स्रिक्रेश्ण जी को बन्षी को नाद को जनकार गोकुल गाउं मा पुखने वित्ति कई ती बन्षी का नाद सारा अस्थ किहरले स्रवन करें जो बाउन दीन देखे स्रिक्रिष्ण को बियोग में तड़पी रहे का थिये जब तामशी शकी हर ले बंशी को नाद सुन्यों बंशी को नाद सुन्य वित्ति के तामशी शकी हरु ता जो संसार को काम गरी रहे का थिये कि नवने ब्रजमंडल का शकी हरू जो ब्रजय का बदू हरू हुन शंसार को काम बाट अलग होना ता सकते न हृदय में स्रिक्रिष्ण को विरहा दुखरा दर्द ता छदे ने शा तरह घार को काम बेवहार हरू सवेशं मालनों परदा शा तेश कारण ले गरदा खिरी सवेश शकी हरू आफनो आफनो घार वेवहार को कार्रे मा बेस्त थिये तरह संध्या को समय मा जब स्रिक्रिष्ण जी ले बंशी बजाओन भायो तामशी शकी हरू ले जब बंशी को नाद सुनने विति कई जस्तो को तेश्ते अवस्तामा गरदाई गरे को सारा कार्रे हरू ले तेही ने री छोड़ी दियुन भायो रसकी हरू तेहां बाटा श्रिक्रिष्ण जी को बंशी को नाद को जुन आवाज को साथ साथ मा ब्रिंदा वंतर दोडी न थाले स्रिक्रिष्ण जी को बंशी को नाद मा शक्रिष्ण ले आफनो नाम स्रवन गरे प्रतेक शक्रिष्ण ले आफनो आफनो नाम सुने शक्रिष्ण लाई एस तो लागयो श्रिक्रिष्ण जिले बन्षी को नाद वाटा मेरो नाम उचारन गरेर मलाई बुलाई रहन भाय कुछ चा एस तो खाल को भाव प्रकडवायो प्रेम प्रकडवायो भेदैमा विरह पनी चा रशकी हरू दौडियर ब्रिंदावंतर फलाक चान तामशी शकीहरू कस्तो अवस्तामा विर्णावंतर फगायत बन्दा महमती प्राणिनाही महराज राश ग्रंथमा यो बंशी बजेपची शकीहरू कसरी दौडिये राश ग्रंथको पांचवा प्रकरण महा प्राणिनाही बर्रन गरनों है को चा कोई शकीरे होती गाई दोहती दोद गोणियों रे हाथ माही एने समय बेण थाई बल्लवनी पड़ी गयो गोणियों तेने ताहें कोई शकीरो गाई को दोद निकालते दे तेहीं समय में स्रिक्रिष्ण जी ले बंशी बजाओन भायो स्रेक्रिषन जी को वन्षी मession आफनो नाम सुननि विति कई गाई को दूद निकाल दई घरे को बरतन तही नेरी जमेन माँ परो शकी दोडर हव्रिंदा वन तर फागाडी वाड़द अचन कोई सक्की बचाला इश्नान गराई रहे की थी हिन स्रेक्रिष्णा जी को बंशी को नात्मा इस तो बेहोशी अवस्ता भायो बच्चा तहीं जमीन में गीरियो शकी दोडेर व्रिंदावन तर्फ अगाडी वर्दचिन कोई शकी आफनो पति लाई भोजन खिलाउनों को लागी भोजन पिरोश दे थी तेई समय में बंशी वज्यो तेती कई अवस्तामा छोडेर दोडेर जादा खिरी योटा गोडा भोजन को थालिमा और को गोडा पति को शीर में तेहां वट दोडेर इस शकी हरो ब्रिंदावन तर्फ अगाडी वर्दचन किने भन्दा केरी स्रीक्रिष्ण को वियोग मारा स्रीक्रिष्ण को प्रेम ले गर्दा केरी शकी हर लाई सरीर को संसार को कुने शुद्धी बुद्धी भायना जस्तको तिस्ते अवस्तामा तामशी शकीहरले संसार लाए छोड़े रा ब्रिन्दावन तरफ अगाड़ी वर्दचे तेश्वची अरको दोस्तरो जमात राजशी शकीहरू राजशी शकीहरले पेनी स्रीक्रिष्ण को बंशी को नादमा आफनो आफनो नाम सुने जब वनशी को नादमा आफनो नाम सुने बित्ति के राजशी शकीहरले की विचार गरे ता भंदा स्रीक्रिष्ण जीले हमीले वनशी बजावनो भाए रा आफनो नाम उचारन गरनो भाए रा बुलाई रहनो भाए को छा हामी सिंसार को काम गरी रहे का छो तो इस तो अवस्ताम स्रिक्रिष्ण जी संह इत्ती के तो भेटना जानू भाय ना मिलनू जानू भाय ना स्रिंगार करे रामरु भाय रा सजीर जानू पर सा भन्ने विचार करे रा तामशी शकी और स्रिंगार कर रखाले तरह स्रिंगार गरदई गरदा खिरी श्रीक्रिष्ण जी शंग मिलने जुन बिरह रिदय में भाई को कारण ले गरदा त्यों आतूरताम शिंगार गरदा खिरी सिंगार उल्टा-पुल्टा भायो योटा आखामा काजल लगाए अरको आखामा बाकी रहयो अनि कान मा लगाउने अबुषन चरण मा लगाउने अबुषन कान मा आदा कपाल समालिये कोचा आदा कपाल तिति गईएचा पुल्टो सिंगार करे रहा इत राजशी शकीहरु पनी ब्रज्यमंडल वाठा निकले रहा प्रिन्दावन मा स्रिकृ्षनेजी संग मिल न को लागी भेट न को लागी दौडर जादचन प्रजमंडल बाट ओडरीद राजश new लव स्वाथ शकिह हरूपनी उल्टा पुल्टा स्रिंगार गर निकले ओहो बाउन धीन को वियोग पची स्रिक्रिष्ण जी ले हमिलाई बुलाऊनों भयो तरह अलिता हमी संसार को काम गरी रहे का छो हमरो कपडा हरू पर नी संसार को काम गरदे करदा खेरी घर में बसता वेवार करदा कस्तो हाल को कपडा हरू लगाए को छो स्वात्य शिशकेर ले विचार गरियें सुन्दर सुन्दर स्रिंगार मा सुन्दर सुन्दर बस्त्र आभुशन ले सजीर जानू पर छा अनि स्रिक्रिष्ण जी को पास मा एत्रो दीन पची जादे छो भने खाली हाथ जानू भाय ना नीता तेसे बेने स्रिक्रिष्ण जी हामी देखी रिशावन भाय को छा, वहां लाए मनावन पर छा, खुशी बनावन पर छा, वहां को स्वागत को लागी, सतकार को लागी, केई ने केई भोग बेंजन पकवान सामागरी लेर जानू पर छा, इस तो खाल को विचार गरे रहा, की हरे ले अवकेगर न थाले तभन्दा, स्रिक्रिष्ण जी लाई, भोग धरावन खुलागी, विविद्न परकार का बेंजन पकवान हरू बनावन थाले, स्वागत का सामागरी हरू तयार गरन थाले, अनि सुन्दर सुन्दर बस्त्र आभूशन वाट सिंगार गरन थाले इस तरे तयार भायरा, इस स्वागत सिशकी हरू पनी अवा निकलीने तयारी गरी रहे की दिन, तरह घार को, संसार को, सरीर को पती ले, था पाए, अनि उनिहर ले, अवा घार घार को पती ले, किये गरे तभन्दा, अच्छा, तिम्हरू पनी अवा जाने तयारी गर देश सब्सुनुंछ कंब कि यह सब्सक्राइब और एक प। ओर हैं नगर नगर परीट टोघ्रीन स्वा नहीं सब्सक्राइब अधियार में तीआ यदे सब्सक्राइब को रिदय में इस तो विरहा प्रकडवायो श्री क्रेश्ण जी संग मिलने विरहा चा अनि संसार को शरीर को पति ले दर्वाजा बंद गरेर रोकी रहे को चा जान दी रहे को चैना योटा क्रोध पनी सा तामस्वनी जागरेद भायो रकती गर्दा खरी पनी घार बाट निकल अहमती प्रणिन जी बन्नुंच धीक धीक पड़ो रे आ संसार कान उठी रे अगिन ब्रह तामस भेला थया त्यारे अंगडा थयारे पतन श्रातेशी शकिहर को दिल में इस तो भाव प्रकडवायो इस तो विचार आयो यो संसार लाइने धिकार चा किन यो संसार में अगन प्रकडवायो अगनी ले जलर यो संसार ने किन खतम है न किन इस तो विचार आयत बन्दा ब्रह तामस भेला थया ब्रह वने को विरह स्रीक्रिष्ण जी संग मिलन नपाएको वेटन जान नपाएको विरह चा दुख चा धर्द चा तामस भने को क्रोध सरीर को पतिले जा बंद गरेर रोकी रहे को सतेश्मा तामस क्रोध प्रकडवायो जव विरहर तामस एक सात्मा उपस्तीत भायो अंगडा थयारे पतन्न स्वात शिशकिर कही नेरी नहीं गीरद सा सुर्ता रोप निकलेर आवा इस्वात शिशकिर उपनी ब्रिंदा बंतर्फ अगाडी द ईससे नी तामसी शकिहरो राज़सी शकिहरो स्वात शिशकिहरो आफनो आफनो प्रकार ले वरिंदा बंतर्फ अगाडी दोडी रहेका छन्ए महमत दीपरडि नाहीं हराचे आफनो बाणी मा भंडों छा तामस प्र。 पिपशेगे राजशियां चलिए श्वाात Siya शरीर चोड के मिली ताम शिशकियर पहला ने दोडं़ी राजशिशकियर रुपनी पछी पछी उल्टा-पुल्टा स्रिंगार गर्दे दोडं़ी श्वाात Siya श्वात Siya शकियर ruपनी घार माने सरीर चोडे रहा श्रिक्रिष्ण जी संग मिलन कुलागी शुरता रूपम आत्मा रूपम आगाडी जानु हुन्च अब के भायो उता बंदा खेरी श्रिक्रिष्ण जी ले बंशी नाद शुरुगर्ण भाये को यहां को ब्रिंदावन में जहां सदे श्रिक्रिष्ण गौव बच्छडा चराओन जानु हुन्थियो तर त्यहां बंशी बजदा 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 आवा त्यो बंशी को जनकार कहां पुग्यत भन्दा त्यो बंशी अब बजदे बजदे यो हाद्ध को भुमी देकी पारा ब्यहद्ध भुमी मा अक्षिराते श्त्रिक्रिष्ण जी को आवेश सक्ति जो एक हार वर्ष बाउन देन सम ब्रजली लाम गरने वाला सक्ति जसले ब्रिंदावन मा बंशी बजाओन सुरु गर्न भाय को थियो तेही सक्तिने अवा ब्यहद्ध भुमी कामा अक्षेर ब्रह्म को चित अंतसकरन केवल ब्रह्म को धाम मा उपस्तीत हुदस अनि त्यहां पुगन भायरा केवल ब्रह्म को स्वामिनी को मन अंतसकरन मा योग माया को ब्रह्मांड कुरचना गरन भायो स्वयम स्रिक्रिष्ण जी सवयम स्रक्रिष्ण जीत आहां योग-माया को सरुबाट सुशस्जीत हुन भयो ओ योग-माया को स्रिंगार धारन गरन भायरा अनि अब यहाँ वाट वन्शी को नाद सुन्देगरे का सकी हरू दवडी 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 जाने क्रमात यहाँ को ब्रिंदावल्लाई लक्षे राखेर अगाडी दवडे को तर वन्शी को नाद को पची पची लागदे दवडी दवड़ा खेरी शक्रिष्ण जिले योगमाया को सक्ति द्वारा योगमाया को ब्रह्मांड रास को लागी तैयार गरनुभाय को थियो शबै शक्रिष्ण सुर्था रूप मा त्याहा निरी पुक्द चल तर त्यू समय में यो संसार से की भायत बंदा संसार इस्तब्द होदा चल संसार इस्तब्द बने को अचल अब स्वंपूर्ण नारेन सिष्टी स्तब्द बहयो स्रिक्रिष्ण जी को आवेश सक्ति योगमाया को ब्रिंदावन केवल धाम मा उपस्तित होनो दस और राधार आनी को सक्ति जस्वित्र परम्धाम को श्यामा जी को सक्ति विद्दे मान चा त्यो सक्ति पनी केवल ब्रह्म को स्वामिनी को मन अंतशकरन मा ब्रिंदावन मा पुग्ण भायो योगमाया को सरीर धारन गरे रहा योगमाया को स्रिंगार मा सुस्वित्जीत होनां चा तामशी राजशी रश्वातशी तिनें दर्जा का सक्ति हर लेपनी आफनो आफनो इस्तान मा यहां काल माया को सरीर लाइतिती गई छोडे रहा शुर्ता रूपमा गारा केवल भामा योग माया को ब्रम्भान्डमा योग माया को सरीर धारन गारेरा सकीहरू तैयार होद जिन और को योटा जमात रास्मंडल भित्र प्रवेश वाय कोचा को ता भन्दा ही जो हमी स्रवन गरी रहका थियो कुमारी का सकी को प्रसंग एक पच्टक गौलो की स्रिक्रिश्ण जीले कौमारी का सकीहरू को बस्त्रा हरन गरनू भाय को थियो त्योँ समयमा अंतमा स्रिक्रिश्ण जीले की बचान दीन भाय को थियो ये शकी हरू, मैं ले तिमहर को परिक्ष्यागर रहे रहे को थियें, तिमहर उतेर्ण भायो, अगाडी मा जब रस रास लिला रस ने शुत्यो समय मा मती में हरू लाई, रास लिला वित्र प्रवेश का राय रास को अनंद दिने शुगने रा बचन दिनो भाय को थियो, इक उ आत्मा कुमारी का सकी हरू पनी दोड़ीन, कुमारी का सकी हरू को पनी यहां को शरीर काल माय को शरीर तो यहीं नहीं रहे हो, शुर्ता रोत मा इनी हरू पनी, केबल धाम मा जुन योग माया को ब्रह्मान्द तयार भाय को था, त्यों योग माया को ब्रह्मान्दा मा 24,000 अब यू नारायन श्रिश्थी पुरें इस तब्द भाय को है अब हम ने केवल धाम, को योग मया को बुरहांद तरफ प्रस्थान गरों केवल धाम मों योग माया को ब्रहम्हांद स्रीकृष्ण जीले रचना गरन भायो तियो भुमी ने अनन्द मोय भुमी हो त्यों केवल ब्रह्म को धाम जुन योगमाय को ब्रह्मांड रसरास को लागी स्रिक्रिष्ण जी ले तैयार गर भयो त्याह का यावत वस्तु पदार्थ सामागरी हरू स्रिक्रिष्ण जी को ने आनन्द को सरूप को विस्तार हो तेस कारण वहां का यावत बस्तु पदार्थ रू अनन्द रूप चल। अनन्द रूप चल। 24,000 कुमारी का सकीहर। 24,000 कुमारी का सकीहर। योगमाया को ब्रह्मांडमा अलगए देह अलगए सरीर शैना। योटा योगमाया को सरीर मां जुन योटा परम्धाम को ब्रह्मात्मा को सर्ता प्रवेश वायको छा। तेहें योटा सरीर मां नहीं कुमारी का सकीहर को ब्रह्मात्मा को सर्ता प्रवेश वायको छा। 24,000 कुमारी का सकीहर को सुर्ता प्रवेश वायको छा। इस तो प्रकार ले कुमारी का शकी हरुले पनी रास को अनंद लिन को लागी परम्धाम को ब्रह्मा आत्मा को सुर्था प्रवेश भाय को शरीर भीत्र ने दुईदी ओटा सुर्था प्रवेश भायरा रास को अनंद लिन को लागी तैयार सन। इसरी सबीया आत्माहरली योगमाय को सरीर योगमाय को स्त्रिंगार धारन गरेर सुच्च जीद भाय आवतेश्वसी अगाडी की होदा सत्वन्दा शकेरु जब योग माये को शरीर धारन गरेर ब्रिंदावन भित्र प्रवेश गरने लागे को मात्र के थियो तरवेश मास्तर कृष्ण जिले रोकनू भायो अब यहां बट अगाडी को प्रसंग लाई महमधी प्राणिना जिले उथला को वचन भनेरा राज क्रंथमा उथला को प्रकरण माथी ब्याख्यागर भाय को चाल तो उथला को वचन भने को प्रस्ण उत्तरी जब शकेरु ब्रिंदावन भित्र प्रवेश गरना लागनू भाय को थियो स्रिक्रिष्ण जिनले वेज मा रोकनु भायरा के भन्नु भायत rhetoric लेश है दो तीम्हरो कुल बदु नारी हरू हो तीम्हरो कुल बदु नारी यो संध्या को समय मा मेरो वंशिक आवाज सुने रापागल जसतो भायरा यो ब्रिंदावन मा किना आयेको कोल बदो नारी हरलाई संध्या को समय मा इसरी गहर सड़े रा बन मा आउनों सवभादी नहीं न यो कोल धर्म भंगा भायो तेश कारंती मरों छीटो भंदा छीटो फरके रा गई हाला याँ वाटा एरनुस्तकस्तो विचित्र को कुरा शकीरो असरे चकीत लाए शकीरो तर स्रिक्रिष्ण को वियोग मा बाउन दीन दिखी तड़ पेरा बाउन दीन पस्रिक्रिष्ण ले बंशी वजाओनों हो दा त्यो बंशी को नाजमा आफनो नाम शुने रा स्रिक्रिष्ण जी संग मा भ शकीहर लाई छोड़ेर जानना को लागी कती बल लगाउनों परियो कती ताकत लगाउनों परियो महमती प्राडिनाजी भन्नोंचा गौपद बच्छकर गोपी निकसी बन्ना को अर्थकीत भन्ना गाई को बाच्छाले गीलो माटों मा टेकदा खेरी अली कती खाल्डा त्या नेरी पानी प्वारे को हुँचा पानी जमे को हुँचा त्यो पानी लाई नागना को लागी हमिले को ती बल लगाउनों पर्षा हेर्दाई करदा खेरी सहस्ता को साथ मा त्यो पानी नागी हल्सा पार तरी हल्सा यो अथाहा भवसागर संसार भवसागर को बंशी को नाद मां शकीहर ळूहाई यूव भाव सागर पार गरन को लागी दिज़ी पनी बल लगावनु परे न जती योग गाय को बाच्छाले टेके को खाल्टमा जम्य को पानिला नागन को लागी बल लगावनु पर सर्थ मतलब संसार अगन्य रूप मां प्रतीत भयो कि न भने स्रिक्रिष्ण को विरह स्द्रेक्रुक्रतिकों प्रीव को कारण ले गर्दाके ए दिसे पुर्णा रूपद ले प्रित्याग गर है तुम्हाज रहा को नियुफ 혼üman गर्म्हरुलख सब्सक्राइब कहुंगा ग्रिश्च्न जिवनौंचाही स्कारों तिमयरू की बृद्धा खरो नहीं को लागे आएको हो। ब्रिंदावन नहिरने को लागे आयको हो वने छिटो छिटो एक जलक ब्रिंदावन नहिरने फरकेर गई हाला किन वने यो संध्या को समय हो विस्तारे घोर रात्री होने चा अनि रात्री को समय मा जंगली जनवार हरू निकलेने संदुखा दिने चंद भैंकर इस्दिती खड़ा होने चा तेश कारण ले रात्री को समय मा युब्रिंदावन मा बश्णो रामर होईना तीमरो छिटो फर्कर गई हाला अनि स्रिक्रिष्ण जी ले सोदनु भैयो ब्रजमेंडल मा सवे ठाकता चानी इस्दु प्रकार ले विविन प्रकार का बचन हरू स्रिक्रिष्ण जी ले प्रहार गरनु भैयो अनि स्रिक्रिष्ण जी ले बेद सास्त्र को नियम अनुशार कुल धर्म को शिक्ष्या दिन होदा छे ये शक्यारो बेद सास्त्र को नियम अनुशार कुल बादो नारी हरूले इस्तो काल को नियम पालन करने वड़ा कि आफ नो पती एदी रोगी सा भने पनी लुला सा भने पनी लंगणा सा भने पनी अंदा सा भने पनी मूर्खा सा भने पनी भावरोगी सा भने पनी दलेत्री सा भने पनी जस्तो सुकई अवगों ले भरिये को पती सा भने पनी कुल धर्म कुल मरियादा अनसार पती ब्रता इस्त्रिले आफनो पती लाई छोड़नों हो दैना तेस कारण फरके रह जाओ घर में पती ले प्रतिक्षा गरी रहे को हला बच्चा हरो रोई रहे को हला इस्तो अबस्ता में या मृशनो रामर होई ने सकीहरो इस्तो प्रकार ले धर्म सास्त्र को बेद उपनी सद्ध को पती ब्रता धर्म को नियम हरो माती खलास अगर नह दै स्रिक्रिश्ण जिले सकीहरो लाई उपदेश दिनों भायो समझाओ नों हो शकीहरो अब विचार गरना थाले तिसमा विशेश करी स्वातेशी शकीहरो तो जमीन में बेहो सबस्तामा लड़ी रहे का छन किने वने उन्य हर लाई ता बाउन दीन को बीरह सहन गरना ने मुश्किल परे को अब यो स्रेक्रिश्च्ण जी को बचन बाहन को प्रहार सुनर सहन गरना शकने और हमा कुझे ताकत ने कुझे श्यमता न हिए न राजिशी शकी हरुपनी एक तमे भित्रवाट बेचैनी रहे कोच शरीर लाई थामना रोकना गारो परी रहे कोच तामशी शकी हरुपनी दुखरा दर्दत बहुत भाये कोच तारपनी तामशी शकी हरुपनी विचार गरी रहे की जिन्त भन्दा श्रिक्रिष्ण जी ले जटिपने इवचन वाण हर कुप्रहार गरीद अहनु भाय को छा एसमा दोष हाम रही छा बाऊंड दीन पहला हमी ले श्रिक्रिष्ण जी ले के भनेका थियोnd अनि अरको कुरा, हामुरों गल्तिके सतवन्दा, स्रीकृष्ण जी बिहाने ब्रिंदावनमा उन भायो, हामी यती धीलो संध्या को समय मा आयों अनि अरको कुरा, यती धूलता आयों, तरह हमी अफने हिसाब ले आफे ले जाने रब भुजे रपनी आयों जब स्रिक्रिष्ण जिले बंची बजार बोलाओन भायो हामिलाई तब मात्र हमें आयों तेस कारण हमरो देरे योटा गलती हरू छन तेस कारण निगर दाखरी स्रिक्रिष्ण जिले हामिलाई इस तो खाल को वचन बाण प्रहारगरी रहन भाय को छा आपनो मन लाई वुजाए रहनु भाय कीचिन शक्खी हर लाई एक आपसमा योग हाल को सांतोना दिदे समाली रहे कीचिन अब हुदै हुदै सक्खी हरू स्रिक्रिष्ण जी लाई के भन्ना थाले ता बन्ना है स्रिक्रिष्ण जी हामी ले पनी ता हम रो केई बिचार हरू हजुर समक्ष बेक्टा गारना पनावनु परे यो हजुर ले आफनो भनाई हरू आफनो बिचार हरू तो राखन भायो हामी पनी हम रो केई बिचार हरू राखना चाहां चों अव शकी हरु स्रिक्रिष्ण जी लाई भन्न थाले है स्रिक्रिष्ण जी तब आईने हमिलाई कुल धर्म को भिशेम है कुल मर्यादा को भिशेम है धर्म सास्तर को नियम अनुशार बताऊनो भायो समझाऊनो भायो अब शकी हर ने आफ़नो विचार आफ़नो भावना लाई कहीं उद्धारन हरो देए हरा स्रिक्रिषणजी समक्षे कहीं प्रश्ण हरो शोतन हुन्च आफ़नो विचार हरो वेक्तत गर्ददजी शकी रुखे वद्द चंत बदभनद हे स्रिक्रिषणजी इवो ठाम माली ले आफनो जमेन माँ बगईचा बनाया रबगईचा लगाये का हुँचय। तो बगईचा को रकशया गरना को लागी। त्यहां को फ़ल फ़ल हर को देख फ़ल करना को लागी। मालिक ले माली यानि की चवकीदार राखे को हुँँचा अनि जव तियो भगईचा मा फाल फाले रा परिपक को हुँचा फोल खिले रा परिपक को हुँचा ते तिखेर तियो फाल फोल को अधिकारी माली होदा सा की मालिक होदा सा भडर आजव शकी हर लिस्री खेल जी लाई सुधा शिन ुझ्री क्रिश्ण जी ले भणनु भायो त्यों भगेचा अथा अधा बात्यों फालब फुलको अधिकारता माली को हात्मा होदस्द माली अनि की चवकिदार को काम भने को ते तिसको सुरक्षया दीनों देख भाल गरनों हो तेश वचिश शखी रुखे बंद चन्वनदा हो तिसे गरी यो सुंदर स्रिष्टि यो सुंदर बगईचा ने हजुर ले लगाउन है को बगईचा हो अब यो सुन्दर स्रिष्टिने हजुर द्वारा रचीत बगईचा हो इसको मालीक हजुर हुनाँच अनि यो बगईचा को रक्षया गरना कुलागी शरीर का पती हरो रक्षकती चौकिदार हरो हुन अनि हामी आत्मा रोच यो बगईचा मा फले को फल हो बने अब भन्नोस हामी मातिकसको अधीकारे सा अनि तपाई बीन हमरो इस्तिति बने को कस्तो हो दाचा तबदाखिरी जशरी योटो लाहरा मां फूल हरो लागी रहे को हुन्चा फुली रहे को हुन्चा जब वसम्मती फूल हरो लहरा मने फूल न पाउदाचा खेल न पाउदाचा तब वसम्मती फूल को जीवन फूल को सोवा कस्तो हैंचा तरत्यो लहरा बाट फूल ले छुटने वित्ती कई फूल को इस्तिती कस्तो हैंचा फूल सुके रजान्च, मुर्जाय रजान्च तपाई हमरु जिवन को आधार त्यो लहरा रुप होनुच भने हामी तेश्मा फुले का फूल रुपी आत्मा हरु हो तपाई को चरण चरण बाट अलग भायर हमरु इस्तिति तेश्तने होन्च जस्तेई लहरा बाट अलग भाय को भूल को इस्तिति अनि अरको कुड़ा हजुर ले धर्म सास्त्र को नियम अनुशार पति ब्रता धर्म को नियम बताऊनु है कि आफनो पति जस्तेई अवगोन ले भरिये को चाँ भने पनी हम इले कहां छोड़े का सवने आफनो पति लाए हमरु आत्मा को पति आत्मा को माली भने को हजुर होनच जब कि हजुर ले भन्न भायो अवगोन ले अवगोन ले भरिये को पति लाए पनी छोड़ना हुदईन भने रधर्म सास्त्र को नियम अनुसार बताऊन भायो अवगोन भन्न होस्त हजुर जस्तो गुनवान पति लाए छोड़े रहमी कहां जाने इस तो इस तो प्रकार ले विविन प्रकार का भाव हरो स्रेक्रिष्ण जी समक्ष सकी हर ले बेक्त गर नुभायो स्रेक्रिष्ण जी ले इस सवई कुरा हरो सुनी सक नुभाय पैसी थापाव नुभायो कि सकी हरो को मैले परिक्षागर रहे रेको थीए तरह सक्की हर को रहेदाइ मा कुने इप्रकार को पनी माया को लेश साइन रास लिला को लागी पूर्ण रूपले तैयारी अवस्तामा चन इए आत्म हरू यू विचार गर नुभायरा स्रकृष्ण जिले सक्की हर लाई वन नुभायो हे सक्किय हरु हो महें ले ती महरको परिक्षा करें रहरेको थित्ति किनव हने अभारणे जुन रासदिलाँ उने वाला सा यू रासदिलां को हरेक अणनद हने को आतमा अननद हरेक प्रकार को आननद को हमीले अनुभूति गरनों तेसा कारण लग जो रासलिला भित्र-प्रवेस गर्दे het किरती सना करे ते देगर मुझे ओधनों उलग भात भूड भात अब हेड़ा ब्रिंदावन भित्र फ्रवेश गरा, म ब्रिंदावन का सारा इनिया हरु को द्रिश्याव लोकन गराऊने शो, तेश्वची हमी अनंद मया राश्टि लिला को अनुहाँ गरने छो, स्रिक्रिष्ण जिले सकी हरुलाई स्वागत गरनुगायो, ब्रिंदावन भ प्रकार ले परिक्षागर न भायो, कि न परिक्षागर न भायो, दिस कारण राश्ट लिला भने को एस तो लिला हो, रसा नाम समुहाँ राशा, त्यों राश्ट को समुहाँ प्रेम को समुहाँ जहाँ प्रेमें प्रेम सा रसाइ रसा आनंदें आनंद सा, तेसे लाइने जहां मायवी गुण को कुने समसर्ग चाहे न तेसी कारण राष्टिला यो संसार को प्रकृति जन्य जगत वित्र भाय कही होई न अनि प्रपंच जन्य यो पंच भावति के सरीर वाट भाय कही होई न राष्टिला कहां भायो ब्यहत्द भुमी केवल ब्रह्मा मां त्यों आ माया को कुने लेश नहोश भनेर स्रिक्ष्ण जिले इत्रों परिक्ष्णागर्न भायरा अनि तेश्पचित्यों अनन्द भाय भुमी मां राष्टिला भाय को से महमती प्रणिनाजी महराज वन्नुन्च यह सुरूपने यह ब्रिन्दावन जमुना त्रट सार घारती तीत ब्रह्मांड ती अलगो यह तारत में किदो निर्धार राष्टिला कहां भायता वन्ना गारती तीत ब्रह्मांड ती अलगो घार वने को अखंड गौलोग धाम जो सवली को कारण इस्थान मा परदसा त्याहदी की तीत त्याहदी की पारा वने को सवली क धाम देकी पारा क के बल्धाम ब्रह्मांड थी अलगों हने को यू नारैनी स्रिष्टी ब्रह्मांड देखिए अलगे इस्थान मा रास्टिला हुए को छा तेज कारण लेकर दाखिरी रास को विशय मा यो संसार को साधरन गुद्धी को चिंतन बाटा त्यू लिला को रस्म हमें डूबना सकते अजिए अलगे आत्मार परमात्म को बीश को सनमंद हो आत्मार परमात्म को भाववा तभवय को लिला हो श्रिक्रिष्च्ण जीले शकी हरुड़ाे बदावन भित्र प्रवेश कराऊनु भायो थी। अनंद मय राश्रिला हरु भायो जो महमति प्रणया जिले राशकरंथ भित्र इस्वाई कुरा हरु को विस्त्रेत चरचा चौपाई को माद्यम बाट माणि को माद्यम बाट गरणु भायको चौँ कस्तो कस्तो प्रकार को राश्चिला हरु भै इप्रसंग हरु हमी राश्वाणी को अदेन चिंतन गरर जानन सकता सों अनन्द मय राश्चिला इती अनन्द वडर गयो राश्चिला मां सक्की हरुलाई दुख सुख को कुने ख्याल नहीं भैन अब इसरी राश्चिला को अनन्द वर्दई वर्दई गई रहे कोछा एका तिरा और को तिरा अक्ष्यर ब्रह्माले इस सवै लिला हरु स्वपनी कवस्तामा दर्संगरी रहे कोछा किनवने अक्षिर ग्रम्म लिपनित परम्धाम को ब्रह्मात्म हरोको लिला दर्सन गरनको लागी चाहे को हो रहत तेश में विषेश करी नगे कि अई नि सम्जण analis dhra て जिला भायो यू ब्रज लिला रा रास लिला पसको लागी किना वायता वने रा अजे इसमा चिंतन गरने हो बने ब्रज लिला विशेश करी परम्धाम का सखी हरु लाई अक्षेर ब्रह्म को बाल लिला देखाऊ नको लागी बाल लिला को अन्वाव गराओन को लागी ब्रज लिलावाय को हो रास लिला रास लिला जाएं अक्षेर ब्रह्मा लाएं परम्धाम भीत्र को गुईय लिला को सुद्धी दिलाओन को लागी रास दिलावाय को हो तेश कारण अक्षेर ब्रह्म पनी तियो परम्धाम को गुईय लिला जो रास लिला को मैं ध्यम मत जाहर भई रहे को छा तियो अनन्द में लिला को दर्शन गरी रहे को छा अनन्द अनुहाँ गरी रहे को छा एता तिर अक्षेर ब्रह्म मत यो लिला को दर्शन गरी रहे अनन्द में डुबन में मस्त रहे ता सखी हरो श्रीकृष्ण जी को साथ मत यो रास्म अनन्द में इती मदमस ता भायर डुवी रहे की छेल कसेलाई दुख शुख को कुने महसूस्त ने भायना अब अनन्द इती बड़े रगयो रास्म अनन्द इती बड़े रगयो तेही समय मा अक्षेरातीत मूल मिलाओ अला स्वरो श्रीडाजी महराज तो रुपले क्यो इस्तिति माती दृष्टिपात गर्नवायो अनि स्रीक्रिष्ण जी अक्षेनाती धामधनी लेके विचार गर्नवायत भन्दा ओहो मेरा इए आत्मा हरू बियो को खेल दुख को खेल हरनको लागी गये को तर इती आनन्द में डुई रहे की सें दुख सुख को कुने सुद्धी ने शाईला तेतिने खेर अब स्त्रीराज जी महरास लेके विचार गर्नवायत भन्दा इशक की हर लाएके बिरहको पनी अनुहाव गराऊनुचा अब क्योत विचार गर्नवायदॉ धामधनी शोरुप लेके गर्नवायो राश खेलदेगर नुभाय को स्रिक्रिष्ण जी को जोस लाई खीची दिन भायो तिही समय मा राश को इत्ती अध्हीक अनंद बड़ी रहे को अवस्तामा राश मंदल वाटा स्रिक्रिष्ण जी अंतरधान होन भायो महमती प्राणिनाह जी महराज जाफनु बाणी मा वन्डूंच जब जोस लियो खेंच करा तब चित्त चौक भई अक्षरा कौन बन कौन सक्षिया कौन हम योँ चौक के फिरी आतम जब अक्षराती धामधनी स्रिक्रिष्ण जी को जोस खेंची दिन भायो किन बने अक्षर ब्रम्म पने मेले भने शवपनेक अवस्थामा यो राश को आनंदा को दर्शन गरी रहे को थियो जब अस्रिक्रिष्ण जी को जोस खेंची दिन होने वित्त दे के अक्षर ब्रम्म जागरीत हो दस अब अगाड़ी को प्रसंगा अंतरधान शुत्रा अंतरगर्ट जब राश में स्रिक्रिष्ण जी अंतरधान होने भायो कस्तो इस्तिति में अंतरधान होने भायो अंतरधान होने भायो पचि कहां कहां कस्तो कस्तो प्रकार को लिलाहरू भायो के के भायो यो प्रशंग माती हमी चर्चा गरो जब राश्म स्रिकिष्ण जी अंतरधान हुन भायो उता अक्षर धाम में अक्षर व्रम जागरीत भायो तर कस्तो अवस्ता में जागरीत भायता है बंदा खिरी अक्षर व्रह्म को जागरीद अवस्ना लाई में पहला उदारन देर सम्झाओं चो किन वने अक्षर व्रह्म लाई पुर्ण रूप मा जागरीद गराऊने हो वने यो नारैनी स्रिष्टी भने को तो अक्षर को सपना वाट रची को श्रिष्टी हो नी अक्षर व्रह्म लाई पुर्ण रूपले जगाई दिन दा खिरी तो नारैनी स्रिष्टी ने मेटीन चा तेश कारण अक्षर व्रहम कोस्त अवस्ना मा जागरीद भायो बंदा कईले कई हमी सुद्धा खिरी हमरो इस्तिती कोस्त हो उन्चा हमी निदाओ दा खिरी सपना पनी देखी राखे को उन्चा तरत्यों सपना देख देए गर दा खिरी अली अली जागरीद को अवस्ता पनी शा अनि उतापटी कसे ले केई कुरा गई राखे को सा बनी त्यों आवाज कान बाटा सुनी राखे को उन्चा जागरीद को आवाज पनी कान ले सुनी राखे को और आपनों सपना पनी continue चली राखे को इस तो खाल को आवस्ता हमीमा काईले काई महसूस होदाचा अनुभाव बौदाचा ओ इस ते आवस्ता में अक्षिर भ्रह्मा अक्षिर धाम मा जागरीद होदाचा जब अक्षेर ब्रह्म जागरीत होने वित्ति कहीं राश को तियो अनन्दम एस्तो प्रकारले डुवे को तियो अक्षेर ब्रह्म जसले गर्दा करी जशेंग ब्युजिता करी जागरीत होदा करी तः अक्षेर ब्रह्म लाइ आफने पने शुद्धी भाया ना मौ कुह भहनी ने शुद्दी भाय न और यो बन कुन बन हो इस सकिहर पूह भुल अक्सِरब्रम्मिला के शुद्दी ने भाय न फेरी अक्सिरब्रम्मिले विवेचन गरदै जादा खे रीत भा भयो अहो मा तो अक्सिरब्रम्म हो और यो ब्रिंदावन अणि यो ब्रिद्धावन में लिला गरने शकी हरू तिने हुन जो परम्धाम में ले दर्शन गरे को थियें अच्छा इती अनंद में लिला जो परम्धाम में इस तो खाल को अनंद में लिला होदा चा इस शवय लिलाहर को दर्शन सवय लिलाहर को इस्मरन गरे रहा अक्षेर ब्रह्मले अवा यो रास्त लिलालाई आपनो बुद्धी अंतर्श करन शवली को महा कारण मा रास्त लिलालाई अखंड गरी दिन भायो तो यो अखंड रास हो अव अक्षेर ब्रह्मले इसरी राश दिरलाई अखंड गरी सके पजी फेरी अक्षेर ब्रह्मले चिंतन गरन थाले इस रखी हरू राश ना अउन भन्दा पहला कहा थिये फेरी चिंतन गर्दे गर्दे जादा के ने राश भन्दा पहला जुन ब्रज लिला भाय को थियो एक हार बर्स बाउन दिन सम्मा ती ब्रज लिला हरू अक्षेर ब्रह्मलाई पुनह इस्मरण हो दाशा त्यों अनंद मय लिला ब्रज लिला लालाई पनी अक्षेर ब्रह्मले तेई समय मा आपनो बुद्धी अंतसकरन सबली को कारण मा ब्रजरी रालाई पनी अखंड गरी दिनु भायो एसरी अक्षेर ब्रह्मले आपनो बुद्धी अंतसकरन सबली को महा कारण मा रास्रा कारण मा ब्रजरी रालाई अखंड गरी दिनु भायो जसलाई अखंड ब्रजरास भने रभनें से जुन अखंड ब्रजरास रजुन अक्षिर को बुद्धी ले यो ब्रजरास को चिंतन करे रहा ब्रजरास जला लाई अखंड करे को सा यही बुद्धी लाई नहीं जागरीत बुद्धी भने रभनें से यो जागरीत बुद्धी को प्रसंगा हमी पचाडी पिनी स्रवन गार्नेशों यही जागरीत बुद्धी को सोरुपने पचे जागनी को ब्रह्मांडम सतकुरुस्तुई देव चंदरजी महराज भित्र जागरीत बुद्धी को सक्ति को जब आवतरन होदा चा तो जागरीद बुद्धी बने को कुन बुद्धी तवन दा, यही राश्म जब स्रकिष्ण जँ अंतरधान होनो होना, आक्षेर ब्रह्म को बुद्धी जागरीद भायरा, जोन बुद्धी ले राश्च्र ब्रजलाइ अखंड गरेको छा, तेही बुद्धी को नाम ने और सिमाहराश भाई भेदुट हम्हें ऑपने होाग ढशा कोभी तुटक्लтаки अखेट स्यर्दिवर्वंदे श मिए अश्रहँ परचज्ट दो अखन्डिक का लगा हो चेतन जाकेड अपंड द्युकेर बुद्धि में अखंड है सके विश्य के भायता वन्दा फिरे मौन अक्षेर व्रह्म को मौन फिरी सपना तर्फ फरकी दाशा कशरी अक्षेर व्रह्म में रास्त्र ब्रजला अखंड गरी सके पैसे फिरी के चिंतन करें के सोचेत वंदा ओहो इस तो अनन्द में लिला फिरी देखना पायता वन्ने विचार करने विद्धि कई अक्षेर व्रह्म पुनाह पहला को जस्ते शपनीक अबस्तामा जाँदाश कईले काई हमी पने एक्तमे अनन्द में शपना देख देख देगर दाखेरी वीजमा कोने कारण बस्त ब्यूजियो भने आमिला लाक्षा नी ओहो इस तो अनन्द में शपना वाट में लेकिन ब्यूजियो परे फिरी यो शपना कंटिनीव भायता वनरा हमी फिरी अक्षेर ब्रह्मा लाई पनी त्यो अनन्द में लिला को दर्शन करने अज़े इच्छा थियो तेश कारण अक्षेर को मान फिरी शपनीक अवस्तामा फर्कीदा शा इस तरी रास्त मास्त्र कृष्ण जी अंतरधान होदा केरी अक्षेर ब्रह्मा जागरित भायरा रास्त् अवर रास्त्र ब्रज सवली को महा कारण कारण मा अखंड भाय पची तो रंते यो अखंड लिला को प्रतिविंब अभ्याकृत को महा कारण मंडल को शुद्ध महा कारण मा रास्त को प्रतिविंब अनि शुद्ध कारण मा ब्रज को प्रतिविंब लिला परे यो महा कारण को सुद्ध महाकारण रशुद्ध कारण मा परेको अखंड ब्रजीराष लिलालाई फैरी अभ्याकृत्य इस थुल्मा भयकाद शक्ति सजार बेत रिचा सक्ति हरुले त्यू प्रतिविंब राश लिला को दर्शन गर्दशन। शक्ति सजार बेत रिचा सक्ति हरुले प्रतिविंब राश को दर्शन गर्णे वित्ती के। इस शक्ति हर को मनमा कस्तो भाव प्रकट हुदा चबने। ओहो एस तो अनंद मया रसराश लिला भित्र हमिले पनी प्रवेश करना पाया तकती अनंद हों थि स्रिक्रिष्ण जी ले प्रार्थना गर्न भायो स्रिक्रिष्ण जी ले पुकार गर्न भायो कि हे स्रिक्रिष्ण जी हामिलाई पिनी इस तो आनंद मया लिला भित्र प्रवेश कराई दिन होस स्रिक्रिष्ण जी ले ए बेत्री चा सकी हरलाई बचन दिन भायो यो लिला भने को तो दिब्यात्मा हर को लागी रचे को लिला हो रचे को ब्रह्मांड हो तिमेर लिए इच्छा गरिने हाले। उने पनी समयमा मो अरके योटा ब्रह्मान्द खड़ा गरे रहा त्याहां भीत्र यो रसरास लिला को अनंद जरूर प्रदान करनेश। श्रिक्रिष्ण जी ले इच्छती सजार बेत्रिचा सकीहर लाए पनी यो बचद दिनो भायो। इसरी अखंड लिला को प्रतिविम्म लिला को प्रसंग पनी आओ देशा। एकार तीर स्रीक्रिष्ण जी अंतरधान हुनू दा इसरी अखसेर मंजागरीत हुनू रासला अखंड हुनू। ब्रजल अखंड होन। तिसको प्रतिविम्म लिला को दर्सन बेत्रिचा सकीहर ली गरनू। प्रसंग चावने अब आर्कुतिर के भाई रहे कोच आर्कुतिर रसराश लिलाकु तेत्रु अनन्द वर्दई गर्दाखेरी जब अच्छानक स्रिक्रिष्ण जी अंतरधान हुनु भायो रास मंदल्मा सकिहर को इस्तिती कस्तो भायो महमति प्रणिनाः जी बन्नुचा जब इत भई अंतरधान सव सखिया भई मृतक समान जी बना निकसे मादी आस करने धनिसों प्रेम दिलास जब इत भई अंतरधान जब रास मंदल्मा स्रिक्रिष्ण जी अंतरधान हुनु भायो सव सकिया भई मृतक समान सकिहर मा एती बिरह एती बिरह एती बिरह प्रकड भायो मानों की सव सकिहर मृतक समान भई रास्त में स्रिक्रिष्ण जी कुस्तो अवस्तामा अलतर्धान होनो भाय को थियो शकीहर को मन मा योटा इच्छा की बाकी थियो ता बन्दा जवब बाउन न देन को संध्या में स्रिक्रिष्ण जी ले बन्शी वजाऊनो भायो शकीहरू आफनो आफनो घार घार को काम संसार को काम मा विश्त थीन बंशी को नाद मा आफनो नाम सुन्ने विद्धिके सकीहरू स्रिक्रिष्ण जी समा भेटन दवडिदे गर दाखरी सकीहर को दिल मा कस्त विशार थीयोत भन्दा हमी दवडीर गर स्रिक्रिष्ण जी को चरण मा प्रणाम गरनेशों अफनोर हिदे को बेदनालाई प्रकट गरेर आखावट अस्त्रुधारा प्रकट गरेर स्रिक्रिष्ण जी को चरण धुलावनेशों अफनोर दरदलाई बिरह अगनिलाई सांत बनावनेशों यू बिचार लियर सकीहरों दौडेर गई रहे कितीन तर जब ब्रिन्दाबन भित्र प्रवेशों ने समय आयो ते ती खर स्त्रिकृष्ण जी ले वीश मा रोक नुहाय को थियो जुन उथला को वचन को समय मा तेस कारण ले गर्दा सकीहरों को मन को यू इच्छा अधूरों ने थियो तब सकीहरों ले अवस्त्रिकृष्ण जी संग के प्रार्थाना गर्ण हों से बंदा हे श्रीकृष्ण जी हमिले इस तो धाव लियर दौडेर आउँ दाखिरी तपाई ले वीश मा रोक नुहाय को क कारण ले गर्दा हम रत्यों दिल को इच्छा अधूरों नहीं सा तेसकारण हाम इच्छा पनी पुरागरने जहां चो तपाई ब्रिंदावन को कदम को भीक्षे मागर फेरी बंशी नाद गर्नों होस्ट हामी ब्रिंदावन बंका अलग-अलग इस्तान माचूपे रह लू घंची बजाऊनों भायो तेसकरी कदम को भीक्षे मागर दने ऑनि हामी बंशी को नाद उस्ट हुझे ने जहस रिब्रजमंदल वाट दोडे रह आयो तेसे करी दोडे रहा आऊने श Fish topic dama ुजिसरकारण में प्रणाया हाव वाव cut daal a ख़हां प्राण रिदे को विरह अग्न ए शांतत गरावनेशों यू इठ्छा पनी पुरा गरनेशों स्किहर ले जब स्तुर्क्रिष्рашन जिवाओन पक्षे हैं स्किहर को भावण भवर्य शुह कारन भयार जाओ तिमहरो अलक अलक किस्तान माद पर लूखेएगर वसा मा व्रिन्दामल को कदम को व्रिक्षेमा गर बंशी नाद गर र पुनह तिमहर लाई बुलाऊने छो र त्यो अनंद पनि प्रदान गर ने छो राधहार आनी लाई साथ मा लियरा स्ट्रिक्रिष्ण जी कदम को व्रिक्षेतर्फ अगाडी बढ़नु भायो शकी हरो अलग अलग इस्तान मा छुपेर लुकेर वशेकाशन कदम को व्रिक्षेतर्फ जादई गरदा केड़ी अब राधहार आनी स्ट्रिक्रिष्ण जी लाई की बन्वानु छे स्ट्रिक्रिष्ण जी यो रसराव से लिलामा नाजदा दरड़िदा उफ्रिदा कुददा मेरा सरीर हरो ठकीद भई सके कुछा तेज कारण मा आफनो कदम को बल्ले आफनो पाओ को बल्ले हीड़े रत्यों कदम को व्रिक्षे समा पुग न सकती न इदी तपाई मलाई आफनो पीच मा उठायर ल पीर जान हों सभने कदम को व्रिक्षे सम्मा पुग न सकीयला अन्य तम आफनो पाओ को बल्ले हीड़े रत्यों कदम को व्रिक्षे सम्मा जान सकने मेरमा ताकत चाईना हिम्मत चाईना बल्ल चाईना स्त्रिक्रिष्ण जिले विचार गर्न भायो मत आफनो आत्मा हरुको भक्त हरुको सवई दुखा को बोज हरु लाई उठाऊना सकता चू राधारा निले आज यो समश्य चाभने मा राधारा निले आफनो पीच में उठार कदम को व्रिक्षे सम्मा लेर जाने चू अनि ब स्त्रिक्रिष्ण जी को पीट में चड़ना खालनो भाय को थियो तही अब स्त्रिक्रिष्ण जी रास मंडल बाटा अंतरधान होनो भायो जब स्त्रिक्रिष्ण जी अंतरधान होनो भायो राधारानी मुर्शीत भायर तही निरी जमीन मा लड़नो भायो गिरनो भायो परनार शत्त बंदा स्रीक्रिश्ण जिले बंशी नाद गर्नों हैं चाँ अनि हमीं दौडेर स्रीक्रिश्ण जिशंग भेटने जान चाँ तरह के समय बीतियो बंशी बजना धीलो भाई सक्यों बंशी बजी रहे को चाई ना शकीरो विचार गरना थाले आपनो आपनो हिसाब ले बंशी की न बजी रहे कुछ है न धेरी समय बेतिद भई सकता वनी जब बंशी बजे न शकीरो आस्तरे मा परे अनि सकीरो एक आपस मा अफवाफ लोके को ठाव बात निकले रहे एक शकी अरको शकी संग भीटे रहे का पसम अब कुरागर न थाले कि आस्तरे को कुरा हो यो बंशी की न बजेन एक दूए तीन करदे चन शबजना मिलेरा अब कईन्य केत कारण धा यहा भने रहा जाओ हमीने अब कदम को ब्रिक्षेती रहा श्रिक्रिष्णी जिशांगा भेटना कारण पता लगाऊना बनेर सवे शकीरू फेरी कदम को वरिक्षे तरफा जहां स्रिक्रिष्णी जादई हो नंतियो त्याहां तिर अगाड़ी जादई गर्दा किरीता कदम कुवरिक्षे मा पोगन भन्दा केई दूरी अगाड़ी नहीं राधारानी जमिनमा लड़ी रहन भाय को बिशुत दी अबस्तामा त्यो दृष्ष्य शकी हर ले देखते शन स्रिकिष्णी जिलाई चारे ती रहरन भायो स्रिकिष्णी कतेई पे देखा परन भाया राधारानी लाई गर बलाऊन भायो राधारानी यो के अबस्ता हो के भायो हजुर लाई स्रिकिष्णी कहा जान भायो राद हरानी मुर्शीत अबस्नामा चेन बेहोसा बस्नामा चेन बोलना सक्न भाएना सवी सकीहरु ले पुकार गर्दा गर्दा कैस समय पची राद हरानी अली इकती होस में आऊनो ह zwischen स्रिकिषनजी कहां जानो हा यो राधारानी भन्नोंचा स्रीकिष्ण जी ता हैमिलाई छोड़े रजानु भायो जब स्रीकिष्ण जी हैमिलाई छोड़े रजानु भायो भन्ने को सब्द सुन्ने वित्टी कई सकीहरू मुर्शीद भायरा रिदय भित्र इस्तो प्रकार ले अच्नानक बिरहा प्रकड भायरा आयो कती शकीहरू तेहीं जमीन में मुर्छीद भायरा गिर्द जिन कती शकीहर लाए भित्र वाट बहुत दर्द बहुत बिरहा प्रकड भायो जसो तसो आफनो शरीर लाए समाले राखे की छिन सवे शकीहर को इस्दिति एस्टो खाल को भायो यही प्रसंग को लागी महमत दी प्रणिनास दिले बाणी मा बताऊनु भाये को जव इत भाई अंतरधान सव सक्षिया भाई मृतक समान जव राश्मा स्ट्रेकिष्ण जी अंतरधान होनु भायो सवे शकीहरू मृतक समान भाये शकीहर ले बहुत विरहा गरे स्वात शी शकीहरू तो जमीन मा मुर्शीद वायरा गिरी रहे काचन लडी रहे काचन जशलाई ब्रजमेंडल को बाउन दीन को भीयोग सहन गरनने तेती सारो परेको अब यू रास को यत्रों अनंद को छेण मां स्टरकिष्ण जी अंतरधान होनु हुदा किरी इस शकीहर ले कसरी विरहा सहन गरने उनियर तो बेहुत सावस्तामा जमीन मा लडी रहे की छें ताम शी शकीहर उपनी जट पटाओं दे विरहा गरने जमीन मा लडी रहे की छें ताम शी शकीहर उपनी भीत्र वहुत विरहा भाई रहे कुछा सहन बहुत मुश्किल परी रहे कुछा तर अपनी ताम शी शकीहर ले की विचार गरेत भंदा गल्ती हम रही हो दोस हम रही हो तिसले गर्दाखरी स्रीक्रिष्ण जिले हम इलाई छोड़े रजानु भायो तिस कारन अब जतीने रोई पनी जतीने वी रहा गरे पनी की गर्णू रोई रहा मात्र वी रहा गरे रहा मात्र हो दाई न स्रिक्रिष्ण जिलाए प्रकट गराऊना को लागी वहालाए प्रसन गराऊना को लागी वहालाए रिजाऊना को लागी केई गरनों पर सा तामशी शकीहर ले विचार गरनों भायो सबई जना मिले रहा स्रिक्रिष्ण जिलाए खोजनों पर सा तेसे पनी हम रो गलती भाय को कारण ले गरदा करीं वहां हामी बाट अलग हुनों भाय को साबने हम ले जतीने यहां चटपटी एरा रोय एरा बसे पनी हम ले खोजे नो भने वहां हम रो समख छे मा प्रकट हुनों हुनना तेस कारण वहां ले खोजनों पर सर जमीन मा लड़ी रहे का साकी हर लाई समझाओ दैं सांतोना देन हुदैं नामस्टि श़कह की रुबन्द चिन दुछा कसला एभाये को चैना विरहा कसला एभाये को चैना तरः रोए रधा तड़ पे रहे जमीन मा लड़े रधा वर्षै रातर की उपाय सा अफनो मन लए भुझाओ हिंमत गर Ven-Krishna जिला रे खोजनो फरस सव जियर खोजन कुह लागी सव जियर । सव जियर । ब्रिंदावन का गली-गली महल-मंडीन बान-बन róन ऊपबन सव जियर स्थकृष्ण आरे तीरा खोजदा खेरी पनी कते पनी स्रिक्रिष्ण जी होनों ना थियो ब्रिक्षलाइशोत नो हुँचा बेली हरलाइशोत नो हुँचा फूल हरलाइशोत नो हुँचा पत्ना हरलाइशोत नो हुँचा तरह कसे लिपनी स्रिक्रिष्ण जी को खवर स्रिक्रिष्ण जी क क्यों लहर अरुले एक सब्धवत्र में शकी हर संग बोले न इन झाल हो निवन एक सब्धवत्र जवाब न दीदाखेरी शकी हर लाई खुस्तो भाव प्रकटवायत बंदा ये लहरा हर लाई ये बेली हर लाई हमी शंग बोलने फुर्सत नहीं कहां से किन भने उनिह रहे हरक एती बेश्ता सल हमी स्वंग बोलने हम रो कुरा सुनने फुर्सत चाही न उनी हरको हमी लेपनी हम रो आधार हम रो प्राण बल्ला प्राण प्रियतम स्रिक्रिष्ण जी लाई इस दिने हम रो प्रेम को बंदन ले मादेर राखे का थियो हमी बाटा अलग होने थिये न राज हम रो यो इस्तिती होने थिये न हमी लेपनी स्रिक्रिष्ण जी लाई अलग जाना दियों लहरा को जत्ती पिनी बिवेकर बुद्धी हमी माँ भायन जसको कारण ले गरदा खेरी हम रो यो इस्तिती भाय रहे कोछ है अपनों गल्ती को प्रायस्तीत कर दे सब़े त इर्ष्ण जी लाई खोजी गरदा खेरी पनी कतेई पनी स्रिक्रिष्ण जी लाई पाऊन न शके पशे अवं सकेहर्ण सब़े रहे फिरी केवी बिचार गर थाले त गंदा अब स्त्रिक्रिष्ण जी लाइ कसरी प्रकट गरने अब आपस्वा सलाव है स्त्रिक्रिष्ण जी को अत्यंत प्रिय लिलावने को वहां को बाल लिला ब्रज लिला अब हमी सवे मिले रा ब्रज लिला को अनुकरन गरो तिहीं लिलावाट प्रसन्न हुन भायरा स्रिक्रिष्ण जी हमी समक्षे प्रकट हुन हुन्च अब शकी हरू मिले रा अनुकरन लिला गरना तैयार भाय अनुकरन लिला को लागी अब श्रिक्रिष्ण जी को अनुकरन खसले गरने ता राधारानी स्वयम स्रिक्रिष्ण जी को भेश मा सुसच जीत हुन भायरा स्रिक्रिष्ण जी को लिला को अनुकरन करना तयार हुन भायरा एक सकी राधारानी को रूप मा अनि कोई सकी हरो गालवाल को रूप मा कोई सकी हरो गोप को रूप मा कोई सकीहरों सकी की रोप मां छादेशन म्रज मिनल मां जीपनी थीए तेही अलग अलग रोप धारन गरेर सकीहरों अब अनुकरन लिला को लागी तैयारी भाए रअब अब ब्रज लिला को अनुकरन लिला गरना थाल दचन एक पची अरको हुदई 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 एक हार वर्ष बाउन दीन समझ जदिपनी लिलाहरु भाए ती सवय लिलाहरु को अनुकरन गरेर पुरा गर्दसन सवय ले ती करदा खेली पनी स्रिक्रिष्ण जी प्रकट हुनु भाएना अव तेश्वसी फेरी सखेर लिखी विचार गरे तभना अव हमी रास लिला को पनी अनुकरन गरो बाउन दीन को संध्याम जश्री स्रिक्रिष्ण जी ले बंची बजाओन भायो रहामी आत्महरु ब्रिंदा बनमा आरा रास लिला को अनुकरन गरो भने रा फेरी रास को अनुकरन गरन को लागी राधहा रानी जो स्रिक्रिष्ण जी को सोरोप मा सुष्च जी तो हनु भायरा स्रिक्रिष्ण जी को भेश पैरे नुभायरा अनुकरन गरी रहनु भाय को थियो राधहा रानी लाई कदम को व्रिक्षेमा गायरा बंशी बजाओने आकरह गर्दचन सवेई सकीहरू अनि सकीहरू सवेई फेरी ब्रिंदावन को अलग अलग इस्थानमा गायरा लुकेरा छुपेरा वस्तचन अब राधारानी ले बाउन दिन को संध्यामा जसरी स्रिक्रिष्णजी ले बंशी नादगर्नवायो तेही प्रकारली अनुकरन लिलाआ को लागी बंशी नादगर्ने तैयारी अवस्तामा पोग नवायो जब राधारानी ले बंशिले आफनो ओट में पुर्यार बंशी नादगर्न थालनु भाय को मात रखे थियो तेहीं समय मा साक्षात स्रिक्रिष्ण जी राधारानी को समक्षे मा प्रकट होनु भायो बलो स्रिक्रिष्ण को नहीं या लाल कि राधहा राणी को स्नमक्षे मां स्त्रिक्रिष्ण जी प्रकट होनु भायरा राधहा राणी को हाथ पकड़े नु भायो बंशी बेजाओन वाटर रोकनु भायो आव यहां कती गुरुजन हरु विद्वान जन हरु को भनाई यो छा जुन कुरालाई लाल्लाशी महरासली बितक मां प्रणिनाफ जी बाणि मां इस्पष्ट रुप मां खुलासला गर्न भाय को तो छाईन तरह कईयों विद्वान हर को यहां की अर्था सत्त बंदा श्रिक्रिष्ण जिले राधा रानिलाई भन्न भायो राधा रानी बंद्शी बजाओने अधिकार तिम्रो छाईन एदी तिम्रों बंशी बजाओने इच्छा सा बने तेस्तरों ब्रह्मान नमा गायरा पुरुस्त रोप धारन गरेरा ग्यान रुपी बंशी बजाओनों बनेरा स्रीक्रिष्ण जिले बननु भायो भायो बने स्रीक्रिष्ण जिले बन्शी नाद गरनु भायो स्रीक्रिष्ण जिले नाद गरनु भायो बन्शी को आवाज ब्रिंदा बनका अलग अलग इस्तान मा लुके रवशे काती सकीहरु को कान मा परदाचा बंशी को आवाज सुन्दा खिरी सकीहरू को मनमा यही विचार सा यही भाव सा राधा रानी ले अनुकरन लिला को लागी बंशी बजाओनु भाई को राव सिला को अनुकरन गरने भाव बाट ब्रिंदाबन को अलग अलग इस्तान मा छुपे का सकीहरू बंशी बजीर है को थी ओ त्यू काल तरफ दवड़ेर जादї गर्दाखरी था जवा सामसे षन भाव बंशी वजाओने वाला स्वय श्री क्रिश्ण जी हुनों थी वह बलू स्टी क्रिश्ण का नहीं यालाले defender स्टी क्रिश्ण जी प्रकड हुन अव तेश पशी पुनहा त्यू अनन्दमा त्यू प्रेममा बिविन प्रकार का लिलाहरू अगाडी होदा छा जसलाई महाराश लिलावने रभनेंचा जसलाई प्रणिनाह जिले भजना अनन्द सुक्ष भने सब्द अपनी प्रयोगर्न भायको छा अंतरदान पशी फेली स्रीक्रिष्न जी प्रकड होनु भायरा जुन लिला को अनन्द को अनुभाव कर दसन सकि हर ले त्यू अनन्द त्यू लिलालाई भजना अनन्द शुक्ष भने रभनियों कि नवन्दा अंतरधान को समय में सकीहर ले बहुत भजन करे भजन मतलव अंतर हिदे बाठ स्रिकिष्ण लाई गरिये को पुकार नहीं भजन हो तियो भजन को मैध्यम बाट तियो पुकार को मैध्यम बाट स्रिकिष्ण जिलाए प्रकडगर आयरा पुनहा अगाड़ी जतीपने अनन्द लिये तिस कारण तियो महारास लाई भजना अनन्द सुखा वने रवनें से जुन समय मेव एक एक सकी हर को साथ मेव एक एक स्रिकिष्ण सोरव्प होनो भायरा विविन प्रकारण का अनन्द हरु अनुभाव करा अनुभायो तेस कारण यहां लालदा शिर्वाराश ले भजना भायो ता पिछे आए राश में इंड जोग माया जागरत तहां बिरह बिलास दौ देखके फिरे इत राश वन्डल मा बिरह बनी और बिलास बनी दौई हमिले अनुभाव करें बिरह कईले? उथला को बचन को समय मा सकेर ले बिरह को अनुभाव करें? श्रेक्रिश्ण जी अंतरधान हुन भाय को समय मा सकिर ले विरह को नुभाव गरे बिलास को इले भन्दा रास को समय मा महारास को समय मा सकिर ले त्यों बिलास को अनंद को नुभूती गरे इसे री रास लिला निरंतर चल दई चल दई महराश लिला पनी जवपुरा भयो महराश लिला को अंतीम समय मा अवा जिलना लिला हो दसा जमना जिमा गर जिलना लिला भयो जिलना पचे सिंगार लिला भयो तेस पचे फेरी अवा भोग आरोक ने समय भयो रत्यू समय मा अवा स्रिक्रिष्ण जी ले शकी हर लाई फेरी सोदनु भायो हे शकी हरू अजे पनी तिम हर को मन मा के अधूर इच्छा बांकी छा बने क्यों इच्छा पनी मा पूर्ण गरिदीन चाहन चू अजे पनी के इच्छा छा बने भाने रा शकी हर लाई स्रकिष्ण जी ले सोदनु हदा करी अवा शकी हरो श्त्रकिष्णजी लाई के भन्नुः साथ तिसमा बिशेश करी इंद्रावती सकी आगेवान हैर स्त्रकिष्णजी संग सबे शकी हर को भाव प्रकटगर रहए है प्रियतम धनी है स्याम सुंदर है स्त्रकिष्णजी है बाला जी यू ब्रिंदावन को राश मंडल मा हजुर ले हमिलाई साब प्रकार को अनन्द प्रदान गरनु भायो हमिलाई कुने पनी प्रकार को कमी महसूस भाय को चैना तर यू अनन्द को साथ मा येवटा कुरा रिदयमा जैले पनी चुबी रहां सा तेश कारण ले गर्दाव अनन्द को साथ मा तपाईली दुखर भिरह दिनुँआ पनी कुने कमी राखनु भाय को चैना तेश कारण ले गर्दावा हमरो दिल मा यहीं यू तई छाष अब हमिलाई इस तो इस्थान मा लेर जानुष हे बालाजी हे धनीजी जुन ठाउमा यो दुख्खरा बिरह भनने चीज नहोस किने हने आवा हमें यो दुख्खरा बिरह सहन करना सकते नहो अवा हमिला त्यू इस्थान मा लियरा जान नहोस जहां अनन्दी अनन्दा होस जहां सुखः शुकः होस नहां दुखर बिरह को कुने गुंजाईश्मरी नहोस इसरी जव सकी हरुले श्रीक्रिष्ण जिलाई पुकार गर्दसन अब श्रीक्रिष्ण जिले सवई आत्माहरलाई सात्मा लेरा राश्चिला पुरा भई सके पची परम्धाम तरफ वापस नानुह दर्सा स्रीक्रिष् सकती श्यामजी महराणी को सकती और बारह हजार ब्रह्मा आत्माहर को सुर्था सवई राश्चिला पुरा भई सके पची परम्धाम मुल मिलावा तरफ वापस परकेंद सा बलो स्रीक्रिष्ण का नहीं अलाल के राक्षे रधाम बाटाए का 24,000 इस सुरिय सुर्था समारी का सकी को नाम बट जानियो इस सकी हरुपनी राश्चिला पुरा भई सके पची अक्षर धाम मा आफनो मुल सरुप अक्षर ब्रह्मा मा गारा मिलना सा अब एतना राश मंडल जोने राश लिला को लागी तैयार करिये को योग माया को ब्रह्मान्द सरक्ष्ण जिले आफनो योग माया को सक्ति द्वारा आफे भित्र समेटनो भायो योग माया को कियो पतन प्रणिना जिले बननो भाय को सरुप अब एस सरी केवल धाम मा योग माया को ब्रह्मान्द मा अक्षिनातित धाम धनी को सात्मा ब्रह्मा आत्मा हरुले राश लिला पुरा गरेड़ अक्षिनाती धामधनी को सात्मा यी दिब्या आत्मा यी ब्रह्मा आत्मा हरु परम्धा मुल मिलावा गर तंद्रा अवस्तामा जागरीद भाय काचन अब हमी यी आत्मा हरु लए के समय परम्धा मुल मिलावा तंद्रा अवस्तामाने राखो अब हमी प्रस्वंग लाए तेता तिर अगाड़ी बढ़ाओ रास को लागी जब केवल धाम मा योग माया को ब्रम्हांड को तयार भायो त्यू समय मा यहाँ नारेनी स्रिष्टी इस्तब दभाई रहे को सा अब यो इस्तब दभाई को संसार लाई चलाए मान गराए रहा अगाड़ी बढ़ाऊनों सा तो जब केवल धाम मा रास दिला पुराब हैो एता नारेनी स्रिष्टी जो इस्तब दभाई को थी यो इस्तब दभाई को मतलब उदारन को लागी समझी नो हो घाड़ी बाटा बैटरी निकाली दिना खेरी की होंच बैटरी राखे दिना खेरी तिनेई वटा काटा आफनो आफनो गती मा चली रहे कोंच जब बैटरी निकाली दियो भने तिनेई वटा काटा बंद होंच फेरी हमी जब तेश्मा बैटरी हाली देंच जहां पुगेर बंद भागो छो तेहीं बाट फेरी काटा हरू शुई हरू कंटीनियू चालना थाल्दा छा तिस्ती प्रकार ले बंशी बजदेगर दाखिरी शकी हरू दावणिदेगर दाखिरी यो नारैनी स्रिष्टी सारा ब्रह्मान डालाई इस्तब्द भाए को थी यो स्तूरता रोप मा स्की हरू गायर केवल धाम मा रासिला रचे रहू निहरू परम्हां पोगी सके अब यो इस्तब्द भाए को ब्रह्मान डालाई चलाऊनो सा अब यो इस्तब्द भाए को ब्रह्मान डालाई चलाऊनो सा अब यो इस्तब्द भाए को ब्रह्मान डालाई महा कारण मा भाय को लिला को दर्सल अब्याकृत को इस्तोल को 36,000 बेत रिचा सकती हरु ले दर्सल करे काती है जुन शकी हरु ले रास वित्र प्रवेश करने इच्छा करदा करी श्रिक्रिष्ण जिले उने समय में अरको ब्रह्मांडमा प्रवेश करारा रास को अनन्द दिने बचंद दिनु भाएकु थियो शोई अनुशार अब इस तब्दव उनुवन्दा पैला को ब्रह्मांडमा जुन बारह हजार ब्रह्मा आत्मा का सुर्ता हरू थिये 24,000 इस शुरी आत्मा को सुर्ता हरू थिये उनी हरू तब रास चिला पुरा गरे सकेरा परम्धाम अक्षर्धाम आफनाफनो मुल इस्तान मा फरकी सक्नु भाएकु था अब यो ब्रह्मा आत्मा को सुर्ता प्रवेश्वाय को सरीर यानि की गोपिनी को सरीर और 24,000 अक्षर धाम बाटाए को सुर्ता प्रवेश्वाय को एक कुमारी का सकेर को सरीर 30,000 शरीर हरो यहां धर्ति में चान बने यहीं 36,000 शरीर माने अब्याकरीत को इस तुलको 36,000 बेतर चा सक्ति हरो लाय यहां प्रवेश्वाः गराइयो के तिनी समय मा यो इस्तबध है को ब्रह्मान डालाय पनी पुन substitution अवा इस्तप्द वह को रिमाइ चलाया मान्वा ओद्हा करी कुसरी चल्दास पुन तार येहाल ने बघुमोल रुद्हिते मणा न ग्षप्द्हीयट बनशी बजाओने वाला को हुनं थी अक्सिराती स्रीकृष्ष्ण जी अब ऐले स्थभ्द भाई रख फिर चलाए मान हुना F dot ऐले बनशी बजाओने वाला को हुनं थी गव लों की ओ अब अगी स्थभ्दव हुन not पेला बनशी बजन शुरू हुना दौड़ी ने शकी हरू को थिये परम्धाम का शकी हरू थिये अब इस तब द भायरा फिरी चलाए मैं भाय को ब्रह्मान नमा शकी हरू दौड़ी देई तचा शरीर तटेई हो तर अईले दौड़ी ने सक्दी को हुन बेत्रिचा शकी हरू हुन कि नमने परमधाम को सकी हरुता केवल लाम मा रास्तिला पूरा गरेर पनी उन्हेरु परमधाम मुल मिला मपगी सके किछेन अब यहां बेत्रिचा सकी हरु गायरा यहां धर्ति को ब्रिंदामन मा रास्तिला होदाचा यहां को समय अनुसार रात्री भर को समय राश दिला होदा छा जुन यहां धर्ती मा राश दिला भायो गौलो की अस्रकृष्ण जी को साथ मा बेत्री चास्त की हरले गरे को लिला हो जसलाई बेवहारी की लिला भनेर बनें छा बेवहारी की लिला केबल धाम मा ब्रह्मात मा हरले गरे को लिला वास्तवी को लिला हो रहे यहां धर्ती मा गौलो की स्रिक्रिष्ण को साथ मा बेत्री चास्त की हरले गरे को लिला बेवहारी की लिला हो इस तो प्रकारले राश को पनी अलग अलग भेद अलग अलग रहश्य हरुचन नाश्यम यानम ब्रह्म शिष्टिम बिना कस्चे पीजायते अक्षेर ब्रह्म हिदये वास्तमीं बित्ती संकरे नित्यम बृन्दा वने याच साज्च मृत्ता प्रति भाशी की ब्रज भुम्यांच यालीना साप्रक्ता बेवहारी की सास्त्र ले इस तरी राज को त्रिवीत रहस्य को कुरा खुलासा गरिये कुछ यू राज को त्रिवीत रहस्य लाई ब्रह्म सिष्टी बिना अरु कसे ले वनी जानना सकते न कसे ले वनी बुझना सकते न यू लिला को रहश्य भेद की सतवन्दा अक्षेर ब्रह्म रिदय वस्तविं बिद्धि संकरी अक्षेर ब्रह्म कुरिदय शवलीक को महाकारण मा जुन अखंड रास्च तेसलाई वस्तविक रास्वनेंचा जो अक्षरातित को आवेश सकती संग परम्धाम का ब्रह्मात्म हर्लिगरे को लिला हो नित्यं ब्रिन्दा वने आज शायस्मृती प्रतिभासिकी अभ्याख्रित को महा कारण मंदल मा जो राश लिला सते शलाइ प्रतिभासिकी लिला वने रह वनेंच अगाडी वताईयो ब्रज भुम्याम च या लिला साप्रोक्ता बेवहारी की यहां ब्रज भुमी में यहां धर्तिको ब्रिंदावन मा जुन लिला भाय को छा एसलाई बेवहारी की लिला भनेर भनें छा जो गौलो की स्रिक्रिष्ण जी को साथ मां बेत्रिचा सकेहर लेगरी को लिला हो एस सेलाई ने प्राणिना जिले प्रतिविम्ब सकी अथावा प्रतिविम्ब लिला भने रा बन्नुबाय को छा रासमंडल सुत्र को प्रसंग को कुरागरियों हमिले अंतरधान सुत्र को कुरागरियों हमिले अब यो लिला को चर्चा हमी जुनगरी रहका सो यो प्रतिविम्ब सुत्रवित्र को कुरा हो कि नवने बेत्रिचा सकीहरों बने को प्रतिविम्ब सकीहरों हो प्रतिविम्ब सकीले करे को राश लिला यू प्रतिविम्ब राश लिला हो यहां को प्रतिविम्ब अधवा बेवहारी की राश लिला पनी पुरा भायो एक हार वर्स त्रिपन्नवा दिन बिहानों को समय भायो अब स्रिक्रिष्ण जी अनि सकी हरू राश लिला पुरा गरे रा ब्रिन्दाबन बाट फेरी फार्केरा गोकुल मां आफनो घार घार मां वापसाओ दचन साथ दिन को गोकुल लिला पुराभाएपाची स्रिक्रिश्ण जिले अब मतुरा जाने निर्नाय लिनुभाईओ एश्वदा मैया लाइ गायर भन्नुभाईओ स्रक्रिष्ण जी ले मैया अब म मतुरा जादेए चुए नंद बाबा लाई भन्नुभायो बाबा मो अब मतुरा जादेए चुए शकीहर लाई भन्नुभायो शकीरो अब म मतुरा जादेए चुए राधारानी लाई भन्नुभायो म मतुरा जादेचु श राण भर जोर सरो भन्हिवाया या ओडमा मत्वरा जान दई चुई श रिक्रिष्न जी मत्रा जान चुड़ा इस्वदा मैया राधारान गभले सालवाया और झोड़ा ब्र भर ोड़ा जान दशन गिनांग भने भ्रजा मंदल मां सबी मजम खाध Qeren मत्रा जाण नहीं है स्झार शान है स्टृक्रिश्न जिए छोड़े रजव मत्रा जान हैंच हम सणारा प्रजबाष्टी हरू लाइए राधा रानी लाइए इस्वधा मैया लाइए सकी हरू लाइए माँ चार दिनको लागे जा देई छो चार दिन पछी अंशु मा फेरी तेशकारण कसेले विरह नगर्न नरून मलाई जान दिनो चार दिन पशी आउंचु भने बचन दिनु भायरा स्रिक्रिष्ण जी रात माती सवार होनु भायरा मतुरा तर्फ प्रस्तान गर्न हो दच साथ दिन को गोकुल लिला पुरा भाय पशी स्रिक्रिष्ण मतुरा जानु भायो मथुरा जानु भाय पिछी चार दिन सम्म में स्रिक्रिष्ण जिले की के लिला गरनु भाय था गजमल कंश को कारज कियो उक्रसेन को टिका दियो आरा ग्रिह में दर्षन दिये जिर्ना आये छुडाये बंद से तिन्ना बस्ट देव देव की के लोहे भान उतार्यो भेश कियो इस्नान चार दिन को लिला को प्रसंग महामति प्रणिना जिले इस्तरी बताओन भाय कुछ है जब स्रीकृष्ण जी मथरा प्रणिवायो मल्ल युद्ध का लागी राखे का सेना हरू हाती हरू लाय पचार्निवायो उतारगरी दिनु भायो चौन्थ दीन को समय मां स्रीकृष्ण जीले कंशला राज गद्य बाट उठार पचार्निवायो कंश क उतार है अब कंशको उद्धार वहयो भन्यों नहीं स्रीक्रिष्ण जी ले कंशको उद्धार गरन भायो तिसको आर्थकेत भन्या गौलो की स्रीक्रिष्ण जी वित्र विद्धेमान चा गौलो की स्रीक्रिष्ण धर्ति में आउनको कारण हमिले दुई वता कारण माइगinga चर्शागर देए थियो, दधर्तिको कारण अनसार गुलो के स्रीक्रिष्णा आउनको कारण के थियो, कंग्सको अधारगर नको लागी तो यहां आए रहा कंग्ष को उद्धार गरे रहा धर्ती को जुन कारन थियो तेसलाई पने पुरागरी दिन भायो स्रिक्रिष्ण जिले और को तीरा गौलुक धाम में स्रिधाम लाई बचन दिन भाय को थियो तिम्र उद्धार को लागी मा अफैने आउने शुभने रहा जो स्रिदामा कॉंख्ष भित्र थी तो कॉंख्ष को उद्दार गरने को ने कॉंख्ष भित्र को स्रिदामा को सक्ति लाई गौल की स्रकिष्ण जी ले उद्दार गरने हो त्यहां को बचन यहां आयरा पुरागरी दिन भायो तो गौल के स्रकिष्ण सक्ति द्वारा कौंग्शको उद्णार भायो कौंग्शको उद्णार भाई सके पेशी कारे क्रिहमा गार उग्रसेन लाई नजर बंद बात छुटाओन भायो और कौंग्शको उद्णार भाई सके पेशी जब राजगदी खाली भायो तो राजगद्यमा लियार उग्रशेनला राखनु भायो उग्रशेनला राज तिलक लगाई दिनु भायो तेश्वची फेरी बशुदेव देव किलाई नजर बंदवाट मुक्त दिलाई दिनु भायो इस सवे लिला हरु पुरा भरिशके पसी अब स्रिक्रिष्ण जी जमना जिमा इस्नान करना को लागी जानु भायो इस्नान करना को लागी जानु भायो इस्नान करना को लागी जानु भायो इस्नान करना को लागी जब महाले ग्वाल भेश उतारनु भायो ग्वाल भेश को साथ मा स्रिक्रिष्ण जी भेट्र को गउल किया स्रिक्रिष्ण को सक्त पने साथ मां उत्रीद चाँ जव ग्वाल वेश उतार नुँ है ओ स्रिक्रिष्ण जी को गौल के शक्ती उत्री ओ नंद बाबा ला यो भन्नु है ओ बाबा यो बस्तर गोकुल गाउं मा पुर्याई दिनुष नंद बाबा त्यो बस्तर लियरा वा फरकी नुहुंसा गोकुल गाउं तरफा चार दिन मा स्रिक्रिष्ण जी आउंच भनेरा बचन दीरा जानु भाय को तिसले गरदा खरी यारी भायर बशी रहे का थी है उतावटर रात आउंदेगरे को देखे सवेले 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 सुचे स्रिक्रिष्ण जी आउंद भायो वनेरा सवेल हर्शीचन सवेल खुशीचन स्रिक्रिष्ण जी को जैजेकार मनाई रहे को चा तरफ जब रात करीब आयरा है रदा किरी श्रीकृष्ण जी तना आउन भाय को थिया न? जब श्रीकृष्ण जिलाई देखेन Chen श्रीकृष्ण जी को विरह मैं तड़ पीये का सकी हरो अब इती सारो अजे विरह वरदश हिए नंद बाबा ले श्रीक्ःष्ण जी को जुन ग्वाल भेश दियर जानु है को थियो ते ग्वाल भेश को सवेले दर्शन गरदचन ते नहीं सवेले टुक्रा टुक्रा बनारा प्रसात को रुपमा तेहीं नहीं स्रिक्ष्ण को दर्शन को अनुहाव गरदचन गौल के सक्ति जुन भेश मा उत्रे को सक्ति गोकुल मा आयरा जब राधा रानी ले सारा सकिहर लिति वश्त्रडा इस पर्शगरे बश्त्रको दर्शन गरे गौल के स्रिक्ष्ण को सक्ति श्यम राधारानी वित्र प्रवेश वायो ती सारा बेत्रिचा सक्ति हरु वित्र प्रवेश वायो इस तरी स्रिक्ष्ण जीवाटा गौल के सक्ति उत्रियरा राधारानी सहित बेत्रिचा सक्ति हरु वित्र गौल के सक्ति विद्देमान्श आरा तब बल पराक्रम न रहो लगार। आओ महमति प्रणिना जिले वनुबायो चाथ दीन गोखुल में रहे। अब श्रिक्रिष्ण जी ले अगाडी मथुरामा लिलागर्ण हुंचा द्वारिकामा लिलागर्ण हुंचा तरफ हर केर कईले इपनी श्रिक्रिष्ण गोकुल में आऊनु भाये ना स्रिक्रिशन गोकुल मैं न आऊन वहाय पसी जुन बश्त्र को रौप मैं गये को सक्ति सब़ेई सखी अरू भित्र राधाराण राधानी भित्र प्रवेश वहाय को छां त्योता इले तार्थम ले खुलासा गर्देशनी तेदी खरत रहा धाला आधाला थासाईने कि श्रीकिष्न जी को सक्ति आरा मॉभीत्र विराजमान हुनन्चा बने रा चार दिन में आउशन भने को श्रीकिष्न जी आउन भायना स्रीकिष्न को बिरहमा स्वेम राधारानी तड़पी रहन भाय किछें शकीहरू सवे स्रिक्रिष्ण को बीरहा में तड़पी रहे काचन चार दिन में आउचु भनेरा गएको स्रिक्रिष्ण सारा जीवन भर फरके रहन भायन एता सकीहरू राधारानी ख्रिश्णा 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 ख्र तरह सकीहर को अंग अंग में रोम रोम में स्वास स्वास में स्रिकिष्ण को प्रेम स्रिकिष्ण को भग्दी स्रिकिष्ण को स्वरोप विराजवान हो नंतियो उद्धाओ को योग्यान को पदेश्त्र योगारंब को शिक्षा कुने काम आयन उल्टा ज्ञानी उद्धाओ सकीहर को संगत ले गर्दा करी प्रेम को इस्वर्श गरे रा प्रेमी बने रा फरके रा गए ता एताती रा अब राधार आनी ले कृष्ण क्रिष्ण भने रा सौ वर्श संग बियोक्षान गर्ण परेव कीनत भन्दा इसमा पनी कारण जुन स्रिक्रिष्ण प्रकड को कारण को प्रस्वंग माथी चर्चा गर्दे गर्दा हमीले कुर्यागरे का थियों गौलोग धाम मा स्रीधाम ले राधालाई तपैली 21. सम्म स्रिक्रिष्ण संग अलक हुन पर दात इस तो अबस्ता भय भनी संशारम गर सौ वर्श स्म्म स्रिक्रिष्ण संग अलक हुन परोष दियोक्षान गर्ण परोष मने रा जुन बचन बाण प्रहार गरे कथिये तेहीं बचन को कारण ले करता आज राधारानी यहां 100 बर्स सम्मा स्रिक्रिष्ण को ब्योग में तड़पी रहनों परेओ तर स्रिक्रिष्ण जी ले बचन देनों है को थियो राधा रानिलाई चिंता नगर राधा तिम्रो रक्षा को लागी माँ आफे धर्ती माँ आउने चो भने रा राधा रानिलाई स्रिक्रिष्ण जी ले कस्तरी रक्षा गरनों भायता भन्दा चार दिन पची स्रीकृष्ण जी गौणु के सक्ती सक्ती रोपना आयरा राधारानी धित्रई प्रवेश भायरा स्रीकृष्ण जी ले राधा को रक्षा गरी रहा नुभाय को चल तर त्यू कुरा था नवहे को कारन ने गर्दा खिरी राधहराने ले विरह को पनी अनुभावगरन परियो और त्यहां को कारण यहां आईड़ा पुर्या होँदाच आफनो आफनो समय आए पची एता तिरवाट आफनो आफनो सरीर सोड़ेर आफनो मोल सोरुब मागर मिल दाचन अब हमी प्रसंगाला अगाडी बढ़ाओ राज बाग पहरी साके पचे बैकुंठा को विष्णो क्रिष्णा को अब अगाडी के लिला होँदाच स्रेक्रिष्णा जी ले विचार करदाच अईले सम्मकुने शिक्षालिये को शैना अदेन गरे को शैना किन वने अक्षिरातीत को आवेश सक्ति हुदा के रिता क्यों सक्ति ले अलोकी के लिला हरो जाहर गरी रहे आव विष्णो को सक्ति मात्र विद्यमान से स्तरक्रिष्णा लाए आप वेक्दमे अधूरो जस्तो महाशोश भायो क्रिष्णा बलराम अव उज्जेन मा सांधिवनी अस्तरमा गुरु सांधिवनी को साथ मा रहे रहा सौंशड दिन मा सौंशड विद्याशिक नहोदा चाथ एता तीर मत्रा में के भात तेही बीश मा भंदा कांग्शा को दार भाई सके पची कंग्श को सस्तुरा जरासंद ले आफनो सेना हरुद्वारा मत्रा को चारे तिरावाट घराबंदी गरे रहा उग्रसेन राजा को लागी युद्ध को ललकार दिये युद्ध को चुलोती दिये मेरो ज्वाईला आए मारे राजगतिमा बस्न सकने हिम्मत करने ले अब मस्णग युद्ध को लागी तैयार हो गने ले उग्रसेन लाई चिंता भायो क्रिश्न बलराम ले संदेश पठावन भायो क्रिष्ण बलराम ले संदेश पाउने वित्ते के अब मतुनाम आई पुग्न भायो आयरा चारे तिरहर दाखिरिता जरा संद को शेनाले मतुरालाई चारे तिरह बाटे घेरी सके को तियो श्रीक्रिष्ण जिलाई पनी चिंता भायो किने मने आफुस्रंग युद्ध को कुने सादन हतियार चाईना बैकुंट धाम मा आफनों सक्तिलाई फरकार खेंचेर हेर न भायो बैकुंट धाम को विष्ण को पूर्ण सक्ति श्रीक्रिष्ण भेत्र आयरा विरास्मान भायो संक चक्र गदा पदम चत्र भुजी शरुप को साराई सक्ति हरू सामागरी हरू जब शंपन भायो अब यहां देखी पूर्ण अवतारी सक्ति द्वारा अब अगाणी को लिला हो दाशा चाओदा वर्ष सम्म स्रिक्रिष्ण जिले मत्रामा रहे रहा जरासंद को साथ माँ सात्र पटक सम्म युद्ध भाई सके को चाँ सात्र पटक की युद्ध मां स्रिक्रिष्ण जिले विजे प्राप्तगर्न भायो जरा संद को हार भाई रहे को छा चाओदा वर्षा को समया अशरी मत्रामा बेतीत भायो अब चाओदा वर्षा पसी अठारवी युद्धा को तैयारी चली रहे को थी यो त्यों अठारवी युद्धा को तैयारी को समया अव जरा संदले उटा के प्रतिग्या लियत भंदा एदी मैले यो अठारवी उद्धा मा पनी श्रीक्रिष्ण संग विजय प्राप्त गर्न सकीन भने ब्राम्मन रबेद मा जलायरा दोस्त गरी दें छो प्रतिग्या लिये श्रीक्रिष्ण जिले विचार गर्न भयो मत संशार्म धर्म को रक्षा गर्न को लागी आये को हो मुरक्षि खुदा डरे भने जब जरा संदले प्रतिग्या गरी शके को छा भने उसको हार्त निश्चीत हो युद्धमा जीत मेरो ने निश्चीत हो तर युँ अठारे युँ समय मा मैले हार स्विकार गर्न ने धर्म को रक्षा हो दाचा जगत को कल्यान हो दाचा युँ विचार स्रीक्रिष्ण जी ले गर्न भयरा अठारे युद्ध को समय भायो के समय समय युद्ध गर्न भायो तेस्वचे स्रीक्रिष्ण जी ले जगत को कल्यान को लाग आफेले ने हार सुईकार गरी दिनु भायरा युद्ध कुमेदान बाट भाग दे अगाड़ी बढ़नु भायो स्रिक्रिष्ण जी को नाम केहा देखे रन छोड भनेर पनी जानें छा अथवा रन छोड नाम रहो त्याहा युद्ध कुमेदान बाट अगाड़ी बढ़नु हो दे स्रिक्रिष्ण जी अवा मत्धुरा बाट द्वारी का पुग्णु जब द्वारी का पुग्णु भायो अवा द्वारी का मस्रिक्रिष्ण जी ले 100 वर्ष समरहरा लिला गरनु ज़ा इस्ट्रम्पुर्ण लिला हरु को विश्ट्रेत जानकारी हमें स्रीमदम्हागवत को मैं देमबाट स्रवन गर्दस हो मत्धुरा को 14 वर्ष को लिला द्वारी का को 100 वर्ष को लिला बैकुंठ को विश्ण आवतारी सक्ति को लिला हो महा भारत को युद्धा में जीता उपदेश दिन हुने श्रीकृषना द्वारीका धेसर श्रीकृषन वंदको सक्ती हो 3000 आक्षिरातित को आवेस सक्तिपनी प्रवेस भायर की अक्षिरातित को अलोगिक सब्द हरू राखे को पैंग सा इस जरी इस तरी कृष्ण जी ले दारी का को पनी साय वर्षक को लिला पुरा गई सक्व भाय पशी बैकुंधा को सक्थी पनी आवा वापस बैकुंध धाम मा जादसा इस दरी एक हार वर्ष बाउन दिन सम अक्षरातित को लिला ब्रजमंडल में तेस पच्छी राश्ची राश्ची ला केवल धाम में जो अक्षरातित को लिला हो राश्टिला पुरा भाय पची को यहां को साथ दिन को गोकुल लिला रा चार दिन को मथुरा को लिला गौल के सक्ति को लिला हो तेस पचाड़ी अगाड़ी को चौध वर्ष को मथुरा को लिला रा शौव वर्ष को द्वारिका को लिला बैकुंटको विष्णु सक्तिको लिला हो किसरी स्रक्रिष्ण को लिला को त्रिवीत रहस्ते को प्रसंग महमति प्राणिनाजिले तार्तमिय चिंतन को माध्यम बाट खलासा गर्नुवाय को हो यही द्रिवीद लिला को रहस्यले सास्त्रले कसरी स्पष्ट गरियो यही द्रिवीद लिला को रहस्यले सास्त्रले स्पष्ट गरिये कसरी लिला को रहस्यले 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 स्पष्ट गरिये करम को कुराघरे का थियों जाने करम么 मैं 11 वर्ष 12 दिंद एक जैसी को टुनेक। 11 वर्ष 12 ुमें भी 100 वर्ष 90 डार दाना कंड़ाक प्रिकेवराए परेंद फर्कूर य़िनь को भूर्ष यस्वर 9 वर्ष 100 वर्ष달 पर्लक wilderness ढ़ाफ 4 य Śमित आना अपीश पास्पर के दशा शरी स्रैक्रिश्चनाँ को लिला पुरा हों दशा बलो स्रैक्रिश्चन अनल영ी अलवיל की अब स्रैक्रिश्चना को लिला पुर्य पसी जब वएकुंठ धाम को सktड़िपनि वएकुंठ धाम वापस गई सके पसी यहां धर्तिमा अठाइश्वी द्वापर को समय पुरा भायर अब अठाइश्वी कलियोग को समय प्रारंब भायो अब एता तिर अठाइश्वी कलियोग को समय प्रारंब भायर अगाडी चल देशा अब उत्ता परंधाम मा के भाये था, बन्या परंधाम मा ब्रजलिलारा रास्यला अनुहाओ गरेरा परंधाम मा तनरा अवस्था मा जागरीद भाये का सकीहरू परम्धाम को मुल मिला मा पूर्ण रूपले जागरीत हुना दिन भायना शकी हरु लाई किनत भंदा खेरी स्त्रीराज जी महराज लाई थाहाचा शकी हरु को दिल मा खेल हेरने इच्छा पूर्ण रूपले पुराभाय को छाई ना कि नवने स्वात सी शक्यहर लाई बाउन दिन को बिरह मा खेल हरने इच्छा पुरा भायो अनि राज सी शक्यहर लाई रासना जबस्तर कृष्णा जी अंतरधान हुन भाय को थियो क्यों बिरह को समय मां राज शी शक्यर लाइपनी बिरह को अनुभावगर ने इच्छा पुरा भई शके को थियो तर ताम शी शक्यर को दिल मां बिरह को अनुभावगर ने खेल हरने इच्छा पुरा भई शके को छाई न तेही अवस्थामा रजी महरासले मुल मिलामा उठावन चाहनु भायना तेस कारण रजी महरासले अवा इस्तो योजना बनावनो भायो इस्तो दिलमा लेनो भायो तामसी शक्य हरुलाई पनी पुर्ण विरह को अनुभाव गरावन को लागे अव तेस्तुरु ब्रह्मांड जागनिको ब्रह्मांड को रचना गरे रा आत्मा हरुलाई जागनिको ब्रह्मांड में पठायर पुर्ण रूपली विरह को अनुभाव गरायर मात्र वापस ले आयर मुल मिलामा जागरीत गरावनों परदचा यो स्रीराजी महराज को दिल को तेस कारण इता कलीकोас समय प्रारंब भयो उता राजी महराश के आपनु दिभ्यात्माहर लाइपुन अपर आथत्य प्रोग हता गरन भायता भन्दा, ब्रजमंदल में आत्मा हरलाई पताउँ दा खेरिता एकई इस्थान मा योटेई जाती में आत्मा हरलाई पताईएो तेसले कर दा खेरी बंसी नाद गर रसकी हरलाई, संसार भव सागर बात पार तारन को लागी सजीलो परेऊ, तरप बीयो को खेल, दो प्रेद को खेल को पूर्ण अनुहाव गराओन को लागी यू जागनी को ब्रह्मान्द मा आत्मा हरलाई पठाओ दा खिरी स्रीडाज जिले के विचार गरनुभायत भन्दा भिन भिन जाती भिन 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 धार्म भिन संप्रदाय देश परदेश अलक अलक इस्थान मा आत्म माहर लेखेल मा पठायर मात्र हुदेईन जगावनी पनीत परियो त जगावन को लागी तपैलाने शाक्षी प्रमाण हरू चाहियो नत्रवने एकई चुति आत्मा हरलाई जगावन के को आधार्म जगावने को आधार्म परम्धाम को सुद्धि दिलाउने तेश कारण प्रवंद गर्नु भायत बंदा बेद कतेव को मैं ध्यम बाट ब्रह्मा आत्माहर को खेल मा आउने विश्य को कुरालाई भविश्य वाणी को मैं ध्यम बाट पहलाने खेल मा जाहर गरी दिने तेस पशी मात्रा आत्माहर लाई खेल मा पठाउने ताकि पशी गारा आत्माहर लाई जगाओं दाखेरी ती बेद कतेव का साक्षी प्रमान हर को आधार मा आत्मा हर लाई जगाओं न शक्यों यू प्रबंद राजी महराज ले गरन भायो अफ़ाबा सोचनु भायो तेस कारण जब कलियुक शुरु भायरा 3,660 बर्ष को समय बेतीत भायो तेही समय मा राश खिलन हुने अक्षिणातिश स्रिकृष्ण जी को सकती यो कलियुक को समय को 3,660 बर्ष को समय बेतीत हुदा को समय मा आरभ को भूय मा रसुल महमद साहेप को रुप मा आगमन भायो लाल्दाशी महराच अब यहां भन्नुन्शा राश लिला खेल के आए बरा रब में तहां बात सब जाहर करी चला मार गए इनसे राश लिला पुरा भैश के बचे राश खेलनो हुने स्री कृष्ण जी को सक्तिने बरा रब यानि की अरब को भुमी में रसुल महमद साहेब को रूप में आउन भायो जसको जन्म को नाम मुस्तफा बेग हो रह वहां वित्र नई अक्सिराते स्री कृष्ण जी को सक्ति जसले ब्रजर राश जिला पुरा गरी सक्न भाय पचे तेस्क्रो लिला जाहर गरन को लागी रसुल महमद साहेब को रूप में आउन भाय को हो ता रसुल महमद साहेब को रूप में स्री कृष्ण जी को सक्ति आउन भायो ता आवर रसुल महमद साहेब को विश्य में हमी अलिकती चर्चा गरो चालिस बरसको उमेर में रसुल महमद साहेब लाई खुदा यानिकी परमात्मा को दर्शन भायो दर्शन को समय मां रसुल महमद साहेब लाइ खुदा ले 90,000 हरफ हरु सुनावन भायो हरफ वने को सब्द तती 90,000 हरफ हरु मां ती सजार सरीयत परक ती सजार हकिकत परक ती सजार ग्यान ती सजार मारफद परक सब्द हरु थिये रसुल महमद साहेब लाइ ती सजार सरीयत परक ती सजार हकिकत परक ती सजार मारफद परक सब्द हरु थिये रसुल महमद साहेब लाइ ती सजार सरीयत परक ती सजार हकिक यो तिसजार सरीयत को ग्यान लाई संसार मा गारा सबैला लेखाऊनों पड़ाऊनों शिकाऊनों यही मारगा में चलाऊनों तिसजार हकीकत परक ग्यान लाई कोई योग्ये पात्र पाय भने लेखर छोड़ी दिनो तिसजार मारफत परक जुन सब्द हरू चल ती सब्द को विश्यमा खुदाले के बनवात बनदा यो तिसजार मार्फती सब्द हरू चाएं मैं ले जती भने तिम ले जती सुन्यों दिल को दिल माने राखनों दिमाख समकनी नचड़ाउनों पसलाई भनने तक कुरेई छोड़ दिनों यो मार्फत जाहर गरना को लागी क्यामत को समय मां आख़ी आउने चू बनेरा श्वयम खुदाले रसुल महमद साहेब लाई यो बचन दिनों भायो रतेश पची महमद साहेब ले जब यो ज्यान पाई शकन भाय पची आवा अगाडी रसुल महमद साहेब पुरा यो धर्ति मां 360 वर्षा को उमेर समा रहनों चन तो 360 वर्षा समा रहना दाखेरी 40 वर्षा को उमेर में पाई को खुदा बाट परमात बाट पाई को ज्यान जुन शरीयत जाहर गरन को लागी खुदा ले आदेश दिनों भाय को महमद जाहिव ले शरीयत लाई सबय ये को वीश मैं जाहिर गरन भायो सबय लाई पढ़ाओनों लेखाओनों शिकाओनों तेई मारगमा चलाओनों शरीयत को जाहिर भायो हकिक दरजानको ग्यान कोई योग्ये पात्र मिले भने लेखेर छोड़ दिन भणे र खुदाले आदेश दिन भाई को थी ओ महमद स्याहिव ले आपने छोड़ी र जूए जसको नाम अली र फतिमा थी अली र फतिमा लई येवग्ये पात्र समझे न भाई औ हकेकत दर्जा को ग्यान लेखेर छोड़ी दिन भाई मार्फद जाहिर गर्न कुलागी स्वैम खुदा ने क्यामत को दिन आउन होने कुरा रसुल महमद साहिर लाए खुदा ले बताऊन वाय को थियो शोई अनुसार अवा रसुल महमद साहिम ले की बन वाय तबंदा मारफद जाहर गरन को लागी क्यामत को दिन खुदा श्रयम आउन होने चा बने रहा वह वी से बाणे को रुप मा सवेलाई संकेत गरे रहा कि दिन वायो खुदा आउन उदा कुन सो रुप मा आउन है रुः अल्ला इमाम में दी कुस्छ रुप मा कई लिए आउनों सा, क्यामत को दीन, क्यामत को दीन बने को कई लिए, फार्दारोज क्यामत, फार्दारोज क्यामत बने को भोली को दीन ने क्यामत हो, ते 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 खेर महमद साहिब ले भोली को दीन क्यामत हो, खुदा स्वाइम काजी को रूप मा, इमाम को रूप मा आउनो बने रहे बंदा मॉछमध शाहिव ले बन भयो रभण का दीन एक दुनिका साल हजार रभ यखारमात्न को एक दिन में दुनिया को हजार साल बेती उनता सा तिस्को अर्थ की थी वत बन्दा भूली को दीन क्यामत को दीन खुदा स्वैम काजी को रुकमा इमाम को रुकमा आउनों होंचे बन्नों को अर्था हजार साल पची आउने भविशे बाणी महमद साहिब ले आफनों सब्द में संकेद गरनों भायो पर क्यामत को दिन लाई दसमी ग्यारमी बारमी सदी को समय भने रा निश्चित गरे दिनों भायो रा क्यो समय में इमाम मेदी को रुकमा रुकमा आउने को रास वहाले आफनों सब्द में राखनों भायो मेरे पिछे कोई ना आऊ सी एक रुह अल्ला आऊ सी ओई इमाम कहला आऊ सी मेरो पशी कोई आऊ देने ने उटा रुह अल्ला आऊने हों से रुह अल्ला ने इमाम में दी को शरुप बाट जाहर होने होने छा एस तो एस तो प्रकार को सब दहर को माध्यम बाट रसुल महम्मद साहेब ले दसमी, ग्यारमी, बारमी सदी को समय ले क्यामत को समय भणेर निश्चेद गरेर मार्फद जाहर गर्न को लागी स्वयम खुदाने अर्स अजीम चाउंते अस्मान बाटा आउन होने कुरालाई वहाले आपनो सब्दमा भविशे वाणी कुरुपा कुरान गन्थ द्वारा जाहर गर्न भायो यो विशेलाई यहाँ लालशी महरास ले आपनो चाउपायमा चिंतन गरावन भाय कोछा रसुल महमद साहेवली कुरान मा च्छा दिन को महिमा को कुरा गर्णवाय को छा अनि तियो च्छा दिन को साथ मा और को की गर्णवाय को छा था बन्ना यो च्छा दिन को महिमा को कुरा गर्णवाय को दई तियो च्छा दिन मदे चाउंथों पांच मेरा छटी दिन यो तीन दिन को विश्मा चाएं अर्स अजीम याने की परम्धाम ने जाहर हुने छा बने रा त्यूपनी संकेत गर्म भाय को थियो तरह इसको रहस्य कसे दिपनी खुणासा करना सके न अब इसको आलखा के हो लाल्डशी महराज यहां भन्नों छा छे दिन कुरान में वाके भय जब ता दिन की हकिकत सारी जीप कही तब चाउदिन को कुरा चाउदिन को रहस्य महमध साहिब ले संकेतिक रूप मा यहां नेरी कुरान गर्न्थमा राखनु भाय को थियो तियो कुरा को खुलाश गर्न हो दई यहां महमति प्राणिना सी ले जुन प्रकार ले खुलाश गर्न हो भाय को थियो तैसला है लाल्डशी महराज ले यहां भन्नु भायो त्यों छा दिन को समय कईले कईले को समय कसरी ता बंदा तामे एक दिन ब्रज में, दुस्तरे दिन राशा, एक रात तहां खेल के देखे बिरह बिलाशा त्यों छा दिन मत दें, एक दिन भने को ब्रज को लिला हो रद दोस्तरो दिन राश लिला रतَّ त्येस्ट्रो दीन भने को कुणता भन्दा रसूल महमद साहे को समय लए तैस्त्रो दीन को समय आथा बत्येस्त्रो दीन को लिलाभने को मनुरथ पीछे रहे तव तीशरोह यिन्डा तामे आय बरारभा आमर फैलायो ब्रह्माणडा यहा है दिन तिसरा रहे साथ वर्स और तीन त्रिसाथ वर्स सम्वर रुसुल महमद साहे बशेर जुन लिला गर नुभायो यहा है दिन तिसरा यो तेस्त्रो दीन को लिला हो रब्बानी कलाम लिया के सब को दिया यकिन रभवानी कलाम याने के परमाथमा को वाणी, रभवा को वाणी, ब्रह्मा वाणी, कुरान को होईशे वाणी को रोपमा ल्यार सवैलाई बिश्वास दिलाउन भायो, तअ अवा अगारि लालदा सी महराज के वन्नों छत भन्ना, यहां कथा बहुत नहीं, बिश्टार नहीं लिला मुहम्मद साहिब को लिला यी तिने लिला बहुत विस्तार फुर्वक्षा इसको व्याख्या करें यहां संभव सही न अनि और को कुरा इदी इसको चिंतन कशलाई गरनों सबने जाननों सबने पाइरो दिन रहा दोस्तरों दिन ब्रजर रास को लिला स्रेमाद भागव को लिला कुरान गरन्थम्हें चिंतन गराई एकोष तिसकारण अव लाल्लशी महराज के वन्नों चबन आ पार चौंधे दिने की सयाँ करो विचार अवम चौंध्धो दिन को लिला तरफ प्रवेश कर न गई रहे कोषों चौंधो दिन को लिला माथी अव विचार कर नहो सम्षिर्द भनी राहों चाउंतो दीन सद्गुर महराज को लिला पांचमी दीन महमती प्रणिनाशी को लिला रच छठी दीन सुन्दर साथ को जागनी लिला रच सुन्दर साथ को जागनी लिला छठी दीन को लिला यो क्यामत को दिन प्रलय काल समच अली रहां चा अनि साथ सब्सक्राइब ख़िए सब्सक्राइब हो हो दिन था परभाइब शंद नीन को एकीा समय था किव थे रस्राइब थे पूरा भाया आव चाहां फो दिन याने के सदगुरु महराज दार अवी पाइब नाव देश machen अच है एता रसुल महमद साहेब ले क्यामत को दिन खुदा स्वयम आउनों हुने भविशे बानी राखनों हायो कुरान गंथ को माध्धिम बाट भने हिंदु धर्म सास्त्र भेत्र पनी अवा भविशे बकता हरो को माध्धिम बाट भविशे बानी को माध्धिम बाट यो धर्तिमा कलियोग को समय मा बुद्ध अवतार को लागी कल के अवतार को लागी उटा अलग के अलोकी का भविशे वानी हरो जाहेर गरियो भविशे वक्ता हर को मैं ध्यम बाटब 28 कलियुक को बुद्ध कलकि अउतार को लागी की वविशिवाणी गरियोत भन्ना यू भन्ना अगिलो कलियुक हरु में जो बुद्ध कलकि अउतार आओद थे उन्हीं हरुलें यूख परिवर्तन करवड़ जानते तर आव यो 28 कली में आवने बुद्ध कल की अवतार ले स्रिष्टिने परिवर्तन गरिदिनें सा, भनेर योटा अलोकेक भविशे बाने राखे दिने मायो अनि तेश को सात सात मा यत्र तत्र सर्वत्र परमात्न का अलोकेक सक्ती आवने अणि यहां धर्ती में आयरा सवई जगत लाई नहीं अखंड मौक्षे प्रदान करने इस्ता इस्ता सब्द हरो जाहेर हो नहीं गयो ब्रह्मात महरु संशार में आउन भंदा पहला नहीं भविशे बानी को माध्धिमात बेद कतेव को सब्द को माध्धिमात ब्रह्मात महरु को महिमाला धर्ती में यत्र तत्र चर्चा गराईयो तेसे कारंगत भनिये कुछा पहले दही जमाय के पीछे दोए गाई बचिया उनके पेट में माखन हाट विकाए इसको आशे की हो पहले दही जमाय के पीछे दोए गाई इसको आशे हो इसको आर्था हो पहला परम्धाम को मुल मिलाव मा आत्मा हरु को बई ठकला जमायर राखन हायो पीछे दोए गाई पचिया आत्मा हरु लाई सुर्ता रोख मा संसार मा उतारन हायो बच्छियां उनके पेट में बच्छियां को आरधा यहां ब्रह्मा आत्मा हरु को परात्मा शोरुवता इले परम्धा मुल्मिलावने शात्मा हरु मुल्मिलावने शन माखन हाथ विकाए ब्रह्मा आत्मा हरु को महिमा संसार को वेच मा जगत को वेच मा चर्चा परिचर्चा वही रहे को चा ब्रह्मा आत्मा हरु संसार में आउन भना पहलाने यहां धर्म सास्त्र में ब्रह्मा आत्मा को आगमन को विशय में किस अब्द राखियो दिव्य ब्रह्म पुरस्यह ब्रह्मा द्वैतस्य वासना तासा मेकाच परमा शुभगा सुन्दरी प्रिया मरुद्देशे कुले सुद्दे निरु पमशा धरिश्यती चंद्र नाम अपमान लोके हरिश्यत्य शुभाम गतीव दिव्य ब्रह्मपूर धाम बाट ब्रह्मकाती अद्वित आत्मा हरुमदे एक सौभग शाली सुन्दरी आत्मा जो स्रिडाग जी महराज को परमात्मा को अत्यंत प्रिय आत्मा योधर्ति मा मरुद्देशे सुद्द कुले मारवार देशको शुद्द कुलमा नरतन धारणगर राऊने चन रजस्कु नाम के रहने चा चंद्र नाम चंद्रनाम यानिकी देव चंद्रनाम रहने से यहां समनिशीद करिये कुछ इस तो प्रकारले दिव्य ब्रह्मधाम को आत्म संशार मां आऊने अनि सारा जगतलाई अखंड मुक्ष प्रदान करने दिव्य जाहर करने भी सैमा धर्म सास्त्रमा भविश्य वक्ताहरुको मा दियंबाट सब्द जाहर हुदेगाईो रहा समय चल दए चल देगाई रहा कलियुक को लगबक 4,360 वर्षो को समय हुना आयो इता तिर विक्रम दिद्धे को समय अनुसार हेर ने हवने विक्रम संबत 1136 को लगबख समय चल दे थियो अवे अता के भायो बरतमान पाकिस्तान मा परदस मारवार देश को उमर कोट भने गाओ जहां मौत्तु में हतारा कुमर भाई नाम गरे को दुई जना दमपती जो दामपती जीवन में अवन भायot को धेरे समय बिध्धा केरी पनी सबेश पी चीजबर परिफूरन शां तरे उटा संतान को कमी थियो संतान को कमी भायot को कारण ले गर्दा खरी जीवन के अधूरो अधूरो महसूस भाई रहे को थियो मानुकी इस्तिती तिस्ते थियो जस्ते ब्रजमंडल मा नंद वावर एशोदा मैया को इस्तिती थियो बहुत संस्कारी धार्मिक परिवार और सबई जना ले वहां हरो को भलाई चाहनों हन्तियो तो 33 संपन्हों बसे संतान को कमी भने मास्वर आज़ भाई रहे को थी यो समय जाना को भावना मत्यों महतार कुमरवाई को घरमा यो संतान को प्रकट होस युखाल को भावना थी जवसमे वेतीत रहे गायो बिक्रम संबद 137 लगवक को समय चल दे थियो मौत्य महता जी जो काइस्त जाती को हुनां जो ब्यापार कार्य गर्नां जो ब्यापार को सिलसिला मां मौत्य महता बाईर जाने आउने चलिने रहां जो एक समय मा मत्य महताजी ब्यपार कार्डे लाई लियर बाईर जानु भाय को थियो एक दिन कुवरबाई माता दिन को समय मा अपनो घार को कार्डे पुरा गरे रा अपनो घार मा नहीं जरोखामा बशी रहनु भाय को थियो इनको समय मा कुंवरवाय मा तला योटा दिवा सपना को महसूस भायो त्यो दिवा सपना मा नहीं आस्मान बाट अकास वाट त्यो पुर्णी मा को त्यो पुर्ण चंद्रमा जस्तो विस्तारे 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 अफनो नजदिक नजदिक आउदी गरे को अनि आयर त्यो गोद मा समाए को महसूस भयो तमाई को घर मा उटा पुत्र रत्न को अव प्रकट हुदेई छा तमाई को भाग्य जागरीद हुदेई छा इस तो प्रकार ले पुत्र को प्रकट हुने विशैमा जो तीस जिले भविशे वाणी गर्न भायो समय वेतीध हुने गयो कुमःवाय माता को भक्ती स्त्रत्दा अजे वरदे गयी रहे कुछ बिक्रम संबत 138 को समय आयो एता तीरवाट कुमःवाय माता को योटा पुत्र को जन्म हुने समय नज़दिक आई रहे कुछ शंपुर्ण भविश्य वक्ता हरुले भविश्य मानि गरे अनुसार योटा अलौकिक सक्ति धर्तीम प्रकड हुने.. शंकेत अनुसार संसार का सारा अस्तीक आत्मा हरु बेद पढ़ने होस्या कतेव पढ़ने हरु 호स्वेज अलौकिक सक्ति को प्रतिक्षाम बशिरय को again प्रम्धाम का 12000 ब्रह्म प्रियाहरु मद्दे सुन्दरवाई शक्षिलाई सरव प्रतम तेस्तुर ब्रह्मांड जागनी को ब्रह्मांड नम पठाउने बिचार गर्नु भयो किनवने सुन्दरवाई शक्षिको नाम उल्लेह गरियर नहीं भविश्य वक्ताहर ले भविश्य वाणी मा ब्रह्मात महर को आगमन को संकेत गरिये कुछ अणि सात्म श्यामजी महराणी लाई पठाउने तपरम्धा मुल मिलाओम अक्षिनाति धामधनी स्रिराजी महराज ले श्यामजी महराणी लाई वन्नु भयो अब इस सवेत प्रवंध हरू सवेत आहिरू हरू भय सकेपची समय आयो बिक्रम संबत 138 आशोज सुधी 14 श्तिथी को दिन अब यही दिन के हुदचत वन्ना परम्धां को श्यामजी सकती अनि 12,000 आत्मा हरू मद्दे शुन्दरवाई शकी को बासन अनि धार्तिमा धार्म सास्त्रले भविशेवानी गारेको जागरेत बुद्धी को आगमन अनि तेश्वशी महमद साहेबले हजार बर्स पची रुह अल्ला को सक्ति में खुदा सोरूप आउनों हुने जुन भविशेवानी अनुसार इस सवे सक्ति हरलाई समय तेरा बिक्रम संबत 138 आशोज सु आशोज सुदी चाउद सको जन्म दिन स्री देव चंद्रजी आई प्रगटी मारवाडमों बलूस्त्री सदगुरु महराज की इस तो प्रकारले बिक्रम संबत 138 आशोज सुक्ल चत्तुरद सिति थी मारवाड देश को उमरकोड गाउमा स्री देव चंद्रजी महराज को प्रकट हुनूवने को नई परम्धाम को श्यामाजी को सकती देव चंद्रजी महराज भित्र विद्यमान चा शुंदरवाई सकी को सकती रसुल महमद साहिवले भविशिवानी गर्न भाय अनुसार को रुह अल्ला को सकती रज्यागरीत बुद्धि को सक्ति अनि इतारे सक्ति लाए धर्ति को उत्तम जिवटा पात्र बनेरा स्री देव चंदरजी महराज को प्रकट होदा छा बुलोस्तरी सद्गुरु महराज की तप्यारे संदर साहजी एसरी आजको प्रसंग मा हमिले रास को प्रसंग होदे रसुल महमद साहेब को प्रसंग होदे सद्गुरुस्ति देव चंदरजी महराज को प्राकटि को प्रसंग मा ती चर्चा गर्यों अब भोली वाट अगाडी को प्रसंग मा देव चंद्र जी भित्र को अलोकिक शक्ती वहां को बाल निला हुदे अगाडी को जीवन दर्शन माती हमी चर्चा गरने शों आज को चर्चा को समय पुरा भर्श के को छा इने शब्द हर को साथ मा चौपै दोहरार अब आज को प्रसंग लाई यहीं भिस्त्राम गरें चा बुलुस्त्री सद्गुरु महराज की संबत शोलसे अड़तिसे आशोज सुधी चौदसको जन्मदिनाश्त्री देवचंद्रजी आए प्रगटे मारवाडमो आए प्रगटे मारवाडमो बुलुस्त्री कृष्ण कनहिया लाल के बुलुस्त्री सद्गुरु महराज के स्थ्री प्राणिनात्य प्यारे के प्रणाव